Hello students, Raman sir classes में आप सभी स्टूडेंट्स का मैं शैलेंद्र प्रकाश स्वागत करता हूँ। तो सबसे पहले आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। स्टूडेंट आप लोग जब भी इस क्लास को देखें तो आप सबसे पहले वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को रमन सर क्लासेस को, जो आपके आईटीआई के डिफरेंट एग्जाम्स के लिए या आईटीआई के स्टूडेंट्स के लिए स्पेशली बनाया गया चैनल आपका, जिसमें आपके डिफरेंट चाहे वो इलेक्ट्रि-, इलेक्ट्रिशियन के हैं, टी जी टू का है या फिर इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के हैं, डिफरेंट क्लासेस आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ से हम लोग प्रोवाइड भी करते हैं। तो जैसे आईटीआई इलेक्ट्रिशियन की अगर मैं बात करता हूँ तो हमारे विक्रांत बैच की क्लासेस रेगुलर चल रही थी। उसी सीक्वेंस में मैं आज बात करता हूँ स्टूडेंट, जो लास्ट क्लास तक हम लोग पहुँचे थे, ऑसिलेटर को हम लोग स्टार्ट किए थे। ऑसिलेटर के बारे में कुछ बेसिक बातें जानी थी। सबसे पहले हमने कहा था कि एक ऐसा परिपथ, एक ऐसा सर्किट जो कब बनता है कि जब किसी प्रवर्धक पर धनात्मक फीडबैक लगाया जाता है, किसी प-, आपके एम्पलीफायर पर जब हम क्या करते हैं, पॉजिटिव फीडबैक लगाते हैं। फीडबैक का मतलब भी समझाया था कि आउटपुट को इनपुट पर कनेक्ट करना। तो अगर पॉजिटिव फीडबैक लगाया जाता है तो फिर क्या बनता है आपका एक, या बनने वाला जो सर्किट होता है वो कौन सा सर्किट होता है आपका, ऑसिलेटर सर्किट होता है। ठीक है, फिर ऑसिलेटर में कहा था कि किसी भी सिग्नल को या ऑसिलेट करने का मतलब क्या आपका कि किसी भी, या नॉर्मल हमने क्या कहा था, ये करता क्या है, कांस्टेंट वैल्यू को फ्लक्चुएटेड में चेंज करना। इसका मतलब कांस्टेंट वैल्यू को हम लोग क्या कहते हैं, डीसी वैल्यू को चेंज करना किसमें आपका, एसी में, एसी सिग्नल में। ठीक है, फिर बात आई थी कि मिनिमम क्राइटेरिया क्या होता है, मिनिमम कंडीशन क्या है कि ये हो आपका या ऑसिलेशन जनरेट हो तो उसके लिए मिनिमम कंडीशन क्या है। तो फिर बात जब मिनिमम कंडीशन की आई तो हमने कहा कि बार्कहाउसेन हमारे एक साइंटिस्ट हुए थे, उन्होंने दो कंडीशंस कही और साथ के साथ ये भी कहा कि दोनों कंडीशंस का फॉलो होना जरूरी है। अगर कोई भी एक कंडीशन फेल होता है तो फिर आपका जो ऑसिलेशंस होंगे वो परफेक्टली आप कह सकते हैं कि ऑसिलेशंस जनरेट नहीं होंगे। अब वो दो कंडीशंस क्या कही थी स्टूडेंट, उन्होंने साफ-साफ कहा कि पहली कंडीशन उन्होंने कही मैग्नीट्यूड के लिए, ठीक है, आयाम के लिए, और दूसरी उन्होंने कही फेज के लिए, कला के लिए। ठीक है, तो मैग्नीट्यूड कंडीशन में उन्होंने कहा कि लूप गेन, और लूप गेन मैंने आपको समझाया था कि लूप गेन क्या होता है। लूप गेन का मैग्नीट्यूड कैसा होना चाहिए आप लोगों का, एक या एक से ज्यादा, यूनिटी या यूनिटी से ज्यादा होना चाहिए। अगर मैं आइडियली बात कर रहा हूं, आइडियल आदर्श रूप से कह रहा हूं, तो एक होना चाहिए, यूनिटी होना चाहिए। और अगर मैं प्रैक्टिकली बात कर रहा हूं तो हमेशा एक से ज्यादा होना चाहिए। ठीक है, इतना। दूसरी बात उन्होंने जो फेज से रिलेटेड कही वो क्या कही, उन्होंने कहा कि फेज एंगल जो लूप गेन का होना चाहिए दैट मस्ट बी कि वो आवश्यक रूप से या तो 0 डिग्री हो या तो आपका 360 डिग्री हो। ठीक है, क्या कहा आपका कि या तो 0 डिग्री हो या फिर आपका 360 डिग्री हो। अब उसके बाद हमने देखा था रिलैक्सेशन और आपके <clears throat> ऑसिलेटर्स के डिफरेंट टाइप्स में। तो जो स्टैंडर्ड मैं बात करता हूँ फ्रीक्वेंसी के आधार पर, जो हमें अक्सर एग्जाम में भी पूछता है कि फ्रीक्वेंसी के आधार पर ऑसिलेटर्स को दो भागों में बांटा गया, ठीक है। हमने इसके एप्लीकेशंस भी देखे थे, ठीक। तो अब हमने कहा कि दो भागों में बांटा जाता है, कौन-कौन से भाई? फ्रीक्वेंसी को हम दो तरीके से लेकर चलते हैं, या तो लो फ्रीक्वेंसी निम्न आवृत्ति, या फिर आपका उच्च आवृत्ति हाई फ्रीक्वेंसी। ये सारी बातें मैं आपको पढ़ा चुका हूं, बस उन्हीं बातों को थोड़ा सा रिकॉल कर रहा हूं। अब उच्च आवृत्ति के लिए या निम्न आवृत्ति की जब हमने बात की तो निम्न आवृत्ति के लिए लो फ्रीक्वेंसी के लिए साफ-साफ कहा कि यहाँ फीडबैक सर्किट आपका रजिस्टर और कैपेसिटर की सहायता से बनता है, आर और सी की हेल्प से बनता है, ठीक है। जबकि हाई फ्रीक्वेंसी की अगर मैं बात करता हूँ, हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर को अगर हमें बनाना है तो वहाँ फीडबैक पर क्या होता है आपका, या फीडबैक जो सर्किट होता है वो एल और सी के कॉम्बिनेशन से बनता है, इंडक्टर और कैपेसिटर के कॉम्बिनेशन से बनता है, ठीक है। पहले एक इंपॉर्टेंट बात। दूसरी बात क्या कही कि जो आपके लो फ्रीक्वेंसी के ऑसिलेटर होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। पहला कहा आपका फेज शिफ्ट ऑसिलेटर और दूसरा कहा वीन ब्रिज ऑसिलेटर। वहीं बात आई आपके दूसरे रेडियो फ्रीक्वेंसी की, हाई फ्रीक्वेंसी की, वहाँ आपके चार भागों में ऑसिलेटर को बांटा गया, जिसमें सबसे पहला नाम आता आपका हार्टले ऑसिलेटर, फिर बात आती है आपकी कॉलपिट्स ऑसिलेटर, फिर बात आई आपकी क्लैप ऑसिलेटर, और फिर बात आती है आपकी सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे ज्यादा प्रयोग किया जाने वाला ऑसिलेटर क्रिस्टल ऑसिलेटर, ठीक है, इतना। फिर इस कहानी को जब और आगे बढ़ाया था तो फिर लास्ट क्लास में आप लोगों को फेज शिफ्ट ऑसिलेटर, जो कि एक ऑडियो फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर है, निम्न आवृत्ति का ऑसिलेटर है, वहाँ पर बात हुई थी। तो फेज शिफ्ट ऑसिलेटर के लिए साफ-साफ कहा था कि यहाँ फीडबैक सर्किट पर आर और सी, आर, एक आर एक सी, तो पेयर बन गया, जोड़ा बन गया। तो ऐसे तीन जोड़े लगाए जाते हैं, आर और सी के तीन क्या लगाए जाते हैं आपके पेयर्स लगाए जाते हैं। हर एक अलग-अलग जोड़ा आपका 60 डिग्री का एंगल या 60 डिग्री का फेज प्रोवाइड करता है। तो तीन थे तो टोटल कितना आता है आपका फेज शिफ्ट, 180 डिग्री का फेज शिफ्ट आता है, ठीक है। तो यहाँ ये 180 था, 180 हमारा ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर दे रहा था, ठीक है, वो नेगेटिव दे रहा था, ये पॉजिटिव दे रहा था, बैलेंस होकर दोनों हो गए जीरो, तो जीरो डिग्री का फेज शिफ्ट मिल रहा है, इसका मतलब ऑसिलेटर है आपका, ठीक है। तो फिर यहीं से हमने देखा था कि फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशंस की बात की थी कि F naught is equal to, मैंने बीजेटी के लिए, एफईटी के लिए, ओपैम्प के लिए तीनों फॉर्मूले आपको लास्ट क्लास में लिखाए थे। साथ के साथ मैंने आपसे कहा था कि जो रेंज होती है वो होती है स्टूडेंट आपकी वन हर्ट्ज से लेकर आपका, या वन किलो हर्ट्ज से लेकर आपकी कितने, अगर मैं जनरली कहूँ भी तो आपका लो फ्रीक्वेंसी है स्टूडेंट आप लोगों की, तो लो फ्रीक्वेंसी पर हम इसको कितना लेकर चलते हैं, टेन मेगा हर्ट्ज तक लेकर चलते हैं, ठीक है। हाई फ्रीक्वेंसी की बात आती है आपकी तो हम लोग फिर लेकर चलते हैं हंड्रेड मेगा हर्ट्ज पर, ठीक है। फिर बात आई थी इसके एप्लीकेशंस की कि इसे प्रयोग कहाँ कहाँ करते हैं, क्या-क्या वो जगहें हैं या क्या-क्या वो एप्लीकेशंस हैं जहाँ पर हम इसका प्रयोग करते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो बात आपको याद रखनी है वो था आपका वॉइस सिंथेसाइजर, ठीक है, और आपका जो संगीतिक या वाद्य यंत्र जो होते हैं, ठीक है, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स जो होते हैं, वहाँ पर हम इसका प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो ये बातें अभी तक जो हम लोगों ने देखी स्टूडेंट, वो थी अभी सिर्फ फर्स्ट टाइप के ऑसिलेटर के बारे में, वो भी कौन सा आपका लो फ्रीक्वेंसी या ऑडियो फ्रीक्वेंसी का oscillator, that is RC phase shift, या फिर सिंपली आप कह सकते हैं कि फेज शिफ्ट ऑसिलेटर, ठीक है। सिंपली क्या कहते हैं स्टूडेंट हम लोग, फेज शिफ्ट ऑसिलेटर। इसी सीक्वेंस में अब आगे की कहानी को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो दूसरा जो आपका लो फ्रीक्वेंसी का ऑसिलेटर था, दूसरा जो आप लोगों का निम्न आवृत्ति का ऑसिलेटर था, ठीक है, अब उसकी बात करते हैं। तो दूसरा जो लो फ्रीक्वेंसी का ऑसिलेटर था स्टूडेंट आप लोगों का, वो क्या था आपका, वीन ब्रिज ऑसिलेटर था, ठीक है। सेकंड ऑसिलेटर की अगर मैं बात करता हूं तो ये क्या था आपका, Wien bridge oscillator. Wien bridge को आप लोगों ने कहा मेजरमेंट में भी पढ़ा होगा अगर क्लास हो गई होंगी, अदरवाइज पढ़ेंगे आप लोग। एसी ब्रिजेस जब आप वहां पर पढ़ते हैं तो वेन ब्रिज ऑसिलेटर, ठीक है। अगला ऑसिलेटर लिखिएगा, मेरे साथ साथ लिखते रहें और चीज़ों को समझते ज़रूर रहें, ठीक है। और सभी स्टूडेंट इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करते रहें, ठीक है। मैं कमेंट्स पर बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहा हूं क्योंकि एग्ज़ाम अब हमारे सामने है और हमें ये चीज़ें अच्छे से और जल्दी से करनी है, ठीक है। तो जो भी डाउट होगा वो लास्ट में देखेंगे, पहले आप लोग चीज़ों को ध्यान से समझें। तो अब बात आती है स्टूडेंट आप लोगों की वेन ब्रिज ऑसिलेटर की, ठीक है। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन एग्जामिनर का होता है वो होता है कि वो आपको सर्किट पहचानने को दे देता है कि निम्न में से कौन सा सही परिपथ है वेन ब्रिज ऑसिलेटर के लिए। तो इस तरह से आपके थोड़ा सा रिवाइज भी हो जाएगा। इस टाइप का सर्किट देखा होगा स्टूडेंट आप लोगों ने, ठीक है। एक मिनट, हाँ, यहाँ अगर मैं बात करता हूँ ट्रांजिस्टर के बाइसिंग में आप लोगों को पढ़ा चुका हूँ। तो ट्रांजिस्टर की बाइसिंग में आपने देखा कि इस प्रकार का सर्किट, ठीक है, ऐसे अगर मैं लेकर चलता हूं और फिर मैंने यहीं से ये, ठीक है, एक मिनट, हाँ, फिर यहीं से अगर मैं बात करता हूं तो ये तो आपका इसको बाइसिंग को स्टेबल करने के लिए दो रजिस्टर मेरे इधर भी लगे हुए थे कुछ ऐसे, ठीक है। तो ये कुछ इस प्रकार का सर्किट हम लोग देखे हैं, ठीक। तीर का निशान बाहर को है, इसका मतलब आपका नहीं पीनी, मैंने आपको सिखाया था कि एन मतलब नहीं पीनी, ठीक है। तो एन बाहर को है तो इसका मतलब ये ट्रांजिस्टर एनपीएन है, ठीक, पहली बात। फिर दूसरी बात मैंने क्या कही कि ये आपका ऊपर होता है, यहाँ जहाँ एरो होता है वो होता है आपका नीचे जो एरो है वो आपका एमीटर टर्मिनल है, और जहाँ एरो नहीं होता वो आपका कलेक्टर टर्मिनल है, और बाकी बीच वाले टर्मिनल को तो आप अच्छे से जानते हैं कि ये बेस टर्मिनल होता है। तो कलेक्टर के साथ रजिस्टर कलेक्टर का, एमीटर के साथ रजिस्टर एमीटर का, और दो रजिस्टर R1 और R2।
बाइसिंग को स्टेबल करने के लिए लगाए गए होते हैं। इतना ठीक है। फिर दूसरी बात अब हमने क्या कही स्टूडेंट आपके कि वेन ब्रिज ऑसिलेटर में ऐसे ऐसे दो ट्रांजिस्टर कॉन्फ़िगरेशन या दो ट्रांजिस्टर स्टेजेस का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, इस प्रकार की दो स्टेजेस का यहाँ क्या होता है, प्रयोग होता है। दोनों पर अगर आप देखें भी तो दोनों पर हम इस तरह से दिखा भी सकते हैं कि ये क्या हमारी कॉमन सप्लाई हम लोगों ने या डीसी सप्लाई हमने कनेक्ट की वीसीसी। ठीक है, अब पहली स्टेज के आउटपुट को जोड़ना है कहाँ, दूसरी स्टेज के इनपुट पर। तो हमने यहाँ से क्या किया कि बीच में एक कैपेसिटर कपल करने के लिए, जोड़ने के लिए लगा दिया। ठीक है, तो ये जुड़ गया। कलेक्टर से निकला था तो इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं, कलेक्टर कपलिंग कैपेसिटर कहते हैं। ठीक है, ये नॉर्मल कपलिंग कैपेसिटर कहते हैं। तो एक स्टेज को दूसरी स्टेज से हमने जोड़ दिया। अब यहाँ पर एक बात आप लोगों ने नोटिस की होगी कि मैंने कहाँ से आउटपुट लिया है, भाई पहली स्टेज का आउटपुट मैंने कलेक्टर से लिया है। तो इसका मतलब ये कौन सा कॉन्फ़िगरेशन आप लोगों का कॉमन एमीटर है। ठीक है, क्योंकि एमीटर नीचे क्या हो रहा है आपका, दोनों में ग्राउंड आ रहा है। ठीक है, तो कॉमन एमीटर कॉन्फ़िगरेशन। अब यहीं से मैं आगे बढ़ता हूं स्टूडेंट, तो मैंने यहां से क्या कहा कि अब दूसरी स्टेज के आउटपुट पर हम लोग जानते हैं कि हमें क्या करना है, कनेक्ट। अब हमें यहां से ये आउटपुट को लेकर आना है और कहां कनेक्ट करवाना है स्टूडेंट, इसके इस पर एक फीडबैक लगाएंगे और इनपुट पर इसे लगा देंगे। ठीक है, तो फीडबैक लगाने से क्या हो जाएगा स्टूडेंट आपका कि यहां अगर मैं बात भी करता हूं तो ये फीडबैक लगाने से बात बन जाएगी किस तरह से कि फिर ये एक ऑसिलेटर बन जाएगा। अब कैसे लगा रहा हूं ध्यान से देखेगा। मैंने सिंपल क्या बात कही स्टूडेंट, ये देखें यहां से कि फीडबैक हमने कहा भी था कि यहाँ फीडबैक क्या होता है, वेन ब्रिज ऑसिलेटर या वेन ब्रिज होता है। ठीक है, तो अब वेन ब्रिज को ध्यान से देखिएगा मैं किस तरह से बना रहा हूं। यहाँ वेन ब्रिज आप लोग मेजरमेंट में भी पढ़े होंगे। ठीक है, तो कैसा होता है वेन ब्रिज कि आपकी दो ब्रांचेस को हम लोग मेन या स्टैंडर्ड या रेफरेंस लेकर चलते हैं। ठीक है, कैसे कि एक ब्रांच पर एक रेजिस्टर और एक कैपेसिटर कैसे होते हैं, सीरीज में होते हैं, श्रेणी श्रृंखला में होते हैं। वहीं दूसरी ब्रांच पर एक रेजिस्टर और एक कैपेसिटर सेम वैल्यू के कैसे होते हैं आपके, समांतर क्रम में जुड़े हुए होते हैं, पैरेलल कॉम्बिनेशन में जुड़े होते हैं। ठीक है, बाकी यहां से अगर आप देखेंगे तो ये एक रजिस्टर लग गया और ये एक रजिस्टर लग गया। तो ये जो इस प्रकार का परिपथ है जो आप लोगों को अभी दिख रहा है, ये आपका क्या स्टूडेंट, वेन ब्रिज है। ठीक है, तो यहां मैंने क्या कहा कि ये मैंने अगर यहां लिखा कि ये रजिस्टर आर और ये सी, ये रजिस्टर आर और ये सी, और यहां मैंने कह दिया कि रजिस्टर are to और ये रजिस्टर आपका आर थ्री.
इतना ठीक है। इस बात को ध्यान से देखें, समझते हुए चलें कि मैं क्या और किस तरह से दिखा रहा हूं। ये जो सर्किट है स्टूडेंट आप लोगों का, इतने सर्किट की सिर्फ बात कर रहा हूं, ये हमारा क्या है, वेन ब्रिज सर्किट है, ठीक है। तो ये तो बन गया हमारा वेन ब्रिज। अब बात करते हैं स्टूडेंट इस सर्किट के कनेक्शन की। तो सबसे पहले हमने क्या कहा कि यहां से आउटपुट को कनेक्ट करवाया, ठीक है। हमने क्या कहा कि ये आउटपुट हमने कनेक्ट कराया यहाँ इस पर फीडबैक बनाने के लिए। तो एक जगह से कनेक्ट कराया, दूसरी जगह से हमने क्या कर दिया, इसे ग्राउंड कर दिया इस तरह से, ठीक है। तो ये दो नोड बन गई। अब दूसरी बात हमने क्या कही कि यहाँ पर ये जो आपका एम्पलीफायर है, ठीक है, सेकंड स्टेज वाला, इसे भी हमने क्या कर दिया, ग्राउंड कर दिया। इसका जो परिपथ है वो बना रहा हूँ, ठीक है। अगली बात आती है स्टूडेंट आपकी कि यहाँ से अब अगर मैं कहूँ भी तो ये हमारा जो ये नीचे वाला टर्मिनल होता है, ठीक है, यहाँ पर अगर मैं पहली स्टेज की बात करता हूँ कि इसका जो बॉटम टर्मिनल है, नीचे वाला टर्मिनल है, ये कनेक्टेड होता है हमारे यहाँ से, ठीक है। इसे ध्यान से देखिएगा, ये कुछ इस तरह से कनेक्टेड होता है, ठीक। ऐसे अगर मैं बात करता हूं कि यहाँ ये जो इनपुट, आपने अक्सर सुना भी होगा कि किसी भी ऑसिलेटर सर्किट में इनपुट की आवश्यकता नहीं होती है। क्यों? क्योंकि आउटपुट से आपका कनेक्शन आ रहा है या आउटपुट आपका इनपुट पर कनेक्ट हो रहा है, ठीक है। तो ये इस तरह से ले जाकर यहाँ से हमने ये जंपर दिखाने का मतलब है कि आपस में कनेक्टेड नहीं है, और फिर ये यहाँ कनेक्ट हो जाता है, ये कुछ इस तरह से। तो ये सर्किट है स्टूडेंट हमारे वेन ब्रिज ऑसिलेटर का, ठीक है। इस पूरे परिपथ में, इस पूरे सर्किट में एक बात को आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर क्या है स्टूडेंट आपका, अगर मैं इस सर्किट को लेकर भी चलता हूं, फीडबैक पर जो कनेक्शन है वो किसका, आपका वेन ब्रिज का है, या फीडबैक पर जो कनेक्ट है वो कौन, आपका वेन ब्रिज है, ठीक है। इस बात को आप लोग ध्यान से देखें। दो हमारी क्या है यहाँ पर ट्रांजिस्टर की स्टेजेस लगी हुई हैं, ठीक है, और एक एक कनेक्शन को आप देख सकते हैं। ये बेस से कनेक्ट हो रहा है तो ये होता है आपका बेस बाइसिंग कैपेसिटर, ठीक है। ये क्या होता है स्टूडेंट हमारा, बेस बाइसिंग कैपेसिटर। ये अगेन हमारा क्या आ जाएगा, कलेक्टर कपलिंग कैपेसिटर, ये कुछ इस तरह से आ जाएगा। बाकी उधर जो सर्किट हम लोग बनाए हैं ये हमारा क्या है, ये हमारा वेन ब्रिज है, ठीक है। ये क्या है स्टूडेंट हमारा, this is Wien bridge, ठीक है। ये क्या है, वेन ब्रिज है। क्लियर है इतना, ठीक है। अब बात करते हैं इसके बारे में कुछ क्वेश्चंस की, कुछ पॉइंट्स की जो हमें अक्सर एग्जामिनेशन में पूछता है। सबसे पहली बात, ठीक है, कि वेन ब्रिज परिपथ में, वेन, यहां से अगर मैं लिखता भी हूं, वेन ब्रिज परिपथ में, मेरे साथ बोलते रहे और समझते रहे, वेन ब्रिज परिपथ में अगर आप इसको बीजेटी से बना रहे हैं, ठीक है, वेन ब्रिज परिपथ में दो दो एम्पलीफायर सर्किट, दो एम्पलीफायर सर्किट, ठीक है। तो क्या स्टूडेंट आपके यहाँ पर अगर हम बात भी करते हैं कि दो एम्पलीफायर सर्किट, ठीक है, और वो भी दोनों के दोनों कैसे हैं, दोनों आपके, ठीक है, यहाँ आप देख सकते हैं कि दोनों हमारे कैसे हैं। सबसे पहले बात हमने कही कि एनपीएन है, ठीक है, दूसरी बात हमने कही कि कॉमन एमीटर है, और तीसरी बात हमने कही कि क्या है आपके वोल्टेज डिवाइडर बायसिंग में है, वोल्टेज डिवाइडर बायस, ठीक है। तो ये बात हमने यहाँ लिखी कि दो एम्पलीफायर सर्किट लगे होते हैं, ठीक है, कि यहाँ क्या होते हैं आपके दो एम्पलीफायर सर्किट लगे हुए होते हैं, कि इस परिपथ में दो एम्पलीफायर या दो ट्रांजिस्टर सर्किट लगे होते हैं। अब जब हमने ट्रांजिस्टर पढ़ा था तो हमने एक बात पढ़ी थी स्टूडेंट कि कोई भी कॉमन एमीटर सर्किट होता है वो कितने का फेज शिफ्ट देता है, 180 डिग्री का फेज शिफ्ट देता है, ठीक है। तो यहाँ आप कह सकते हैं कि इस सर्किट में, ठीक है, इस सर्किट में, अब अगर मैं इस सर्किट की बात करता हूं तो हमने क्या कहा कि इस सर्किट में पहली ट्रांजिस्टर स्टेज, ठीक है, पहली ट्रांजिस्टर या पहली आपकी ट्रांजिस्टर, इस तरह से हम लिखते भी हैं कि पहली ट्रांजिस्टर स्टेज, पहली ट्रांजिस्टर स्टेज क्या करती है आपकी, पहली ट्रांजिस्टर स्टेज 180 डिग्री का फेज शिफ्ट देती है, ठीक है, 180 डिग्री का फेज शिफ्ट देती है। पहली ट्रांजिस्टर स्टेज क्या करती है, 180 डिग्री का फेज शिफ्ट देती है वह, ठीक है। फिर इसी तरह से बात करते हैं वह दूसरी स्टेज, ठीक है, दूसरी स्टेज फिर से, ठीक है, क्या कहा आपका, दूसरी ट्रांजिस्टर की स्टेज फिर से वो भी कितना देती है आपकी, 180 डिग्री का फेज शिफ्ट देकर, 180 डिग्री का फेज शिफ्ट देकर, ठीक है, कि ये भी हमें क्या देती है, फेज शिफ्ट देती है, 180 डिग्री का फेज शिफ्ट देकर, ठीक है। टोटल फेज शिफ्ट कितना बना लेती है, टोटल जीरो डिग्री का फेज शिफ्ट बना देती है। अब कैसे बनाती हूँ मैं बताता हूँ। जीरो डिग्री का फेज शिफ्ट बना देती है, ठीक है, जीरो डिग्री का फेज शिफ्ट बना देती है, ठीक है। ये कैसे बनाती है स्टूडेंट, आप ध्यान से देखेगा, ठीक है। यहाँ से अगर मैं कहूँ भी समझें चीज़ों को कि कैसे समझा रहा हूँ, मैंने आपसे सिंपल सी बात क्या कही स्टूडेंट कि अगर आप लेकर भी चल रहे हैं, ठीक है, तो ध्यान से देखना भाई। आपने पहली ट्रांजिस्टर स्टेज देखी, यहाँ आपने कुछ इस प्रकार से आपने इनपुट दिया, आपने कहा कि सर यहाँ से ये जो हमारा इनपुट जा रहा है वो कुछ ऐसा जा रहा है, ये सिग्नल जा रहा है, ठीक है। अब जैसे ये ट्रांजिस्टर के आउटपुट पर मिलेगा तो 180 डिग्री के फेज शिफ्ट पर मिलेगा।
अब 180 डिग्री का फेज शिफ्ट कहने का मतलब है कि जहाँ ये पॉजिटिव था वहाँ हो जाएगा नेगेटिव, और जहाँ नेगेटिव था वहाँ हो जाएगा पॉजिटिव, ठीक है। तो ये हमें क्या मिल गया, 180 डिग्री के फेज शिफ्ट पर ये आउटपुट मिल गया, ठीक है। फिर से आपने एक और ट्रांजिस्टर पर अप्लाई किया तो ये फिर से इसको 180 डिग्री और फेज शिफ्ट कर देगा। तो इसका मतलब ये फिर से कैसा आ जाएगा, जैसे ये पहले था या जिस फेज में ये पहले था, तो 180 वहाँ से आया, 180 डिग्री का यहाँ से आया। तो अब अगर हम बात करें, हम कंपेयर करें अपने इनपुट सिग्नल, ठीक है, और ओवरऑल आउटपुट सिग्नल की, तो ये कैसे हैं आपके सेम फेज में है, ठीक है। ये कैसे हैं स्टूडेंट आप लोगों के सेम फेज में है। सेम फेज कहने का मतलब आपका कि यहाँ पर जो कलांतर है, जो फेज है, वो कितना है आपका, जीरो डिग्री का है। कोई भी फेज शिफ्ट नहीं आ रहा है अगर आप ओवरऑल इनपुट और ओवरऑल आउटपुट की बात कर रहे हैं। तो वही बात हमने कही कि दो ट्रांजिस्टर स्टेज लगे होने के कारण क्या होता है आपका टोटल फेज शिफ्ट कितना आता है, जीरो डिग्री आता है। अच्छा, इसी बात को ध्यान रखिएगा स्टूडेंट, यहीं से एक क्वेश्चन ऐसे भी पूछता है कि इस परिपथ में वेन ब्रिज ऑसिलेटर कितने, वो वेन ब्रिज सर्किट कितने का फेज शिफ्ट देता है। तो ये भी बात याद रखें कि वेन ब्रिज सर्किट कोई भी फेज शिफ्ट नहीं देता है, ठीक है। तो इस सर्किट में, इस सर्किट में, ठीक है, वेन ब्रिज जो लगा हुआ है, वेन ब्रिज कितने का फेज शिफ्ट देता है, कोई फेज शिफ्ट नहीं, आप ये कह सकते हैं जीरो डिग्री का कलांतर देता है, ठीक है, जीरो डिग्री का कलांतर देता है, ठीक है। ये क्या देता है आपका, जीरो डिग्री का कलांतर या जीरो डिग्री का फेज शिफ्ट देता है, ठीक है। तो इसे आप लोग फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लें या फिर नोट डाउन कर लें। हमने सिंपल सी बात क्या कही, वेन ब्रिज ऑसिलेटर हमारा चल रहा है। वेन ब्रिज परिपथ में हमने कहा यहाँ से साफ साफ कि हमारे पास दो ट्रांजिस्टर स्टेज, भाई ये हमारी पहली स्टेज फर्स्ट स्टेज और ये हमारी सेकंड स्टेज ये होती है, ठीक है, कि दो हमारी ट्रांजिस्टर स्टेजेस होती हैं। फिर दूसरी बात हमने क्या कही कि फीडबैक पर हमारा वेन ब्रिज, जो हमारा एक एसी ब्रिज होता है, वो लगा हुआ होता है। पहली स्टेज से 180 डिग्री उसे बैलेंस कर दिया दूसरी स्टेज ने, तो टोटल फेज शिफ्ट हो गया आपका जीरो डिग्री, ठीक है। इतना सही है? आप लोग स्क्रीनशॉट लेते रहे हैं फिर लिखते रहें बाद में। चलिए, तो अब मैं यहीं से आगे कहता हूं स्टूडेंट, अब इसी बात को अगर मैं आगे बढ़ाता हूं तो मुझे एक बात समझ आ गई, ठीक है, कि क्या फेज शिफ्ट आना था और कितना आना था, ठीक है। अब इस ऑसिलेटर से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और है, ठीक है, कि इस ऑसिलेटर को, ठीक है, जो अक्सर एग्जामिनेशन में पूछता भी आप इंपॉर्टेंट करके लिख भी सकते हैं। ठीक है, तो देखें इस ऑसिलेटर को, ठीक है, कि ये जो ऑसिलेटर सर्किट होता है आपका, इस ऑसिलेटर को कैसे बनाया जा सकता है, धनात्मक या ऋणात्मक, ठीक है, पॉजिटिव या नेगेटिव, धनात्मक, ठीक है, धनात्मक या ऋणात्मक, ठीक है, क्या कहा स्टूडेंट आपका, पॉजिटिव या नेगेटिव, धनात्मक या ऋणात्मक, किसी भी प्रकार के फीडबैक, धनात्मक या ऋणात्मक किसी भी प्रकार के फीडबैक, किसी भी प्रकार के, ठीक है, यहाँ से क्या कहा, किसी भी प्रकार के फीडबैक को लगाकर, किसी भी प्रकार के फीडबैक को लगाकर बनाया जा सकता है, किसी भी प्रकार के फीडबैक को लगाकर बनाया जा सकता है, ठीक है, बनाया जा सकता है। ठीक है, तो हमने क्या कहा यहाँ से कि इस एम्पलीफायर को, ठीक है, क्या कर सकते हैं हम लोग कि ये जो एम्पलीफायर है इसे आप पॉजिटिव या नेगेटिव किसी भी टाइप के फीडबैक को लगाकर बना सकते हैं। ये अक्सर क्वेश्चन पूछता भी है कि which of the following oscillator can be designed by either positive और नेगेटिव फीडबैक, कि निम्न में से किस ऑसिलेटर परिपथ को धनात्मक या ऋणात्मक किसी भी प्रकार के फीडबैक को लगाकर बनाया जा सकता है। ठीक है, बाकी के जितने भी ऑसिलेटर हैं वहाँ सिर्फ आपका पॉजिटिव फीडबैक ही लग सकता है। ठीक है, इतना। चलिए, तो अब बात आती है स्टूडेंट आपकी कि ये तो हमने ऑसिलेटर देख लिया, अगली बात आती है कि ये किस रेंज की फ्रीक्वेंसी को ऑसिलेट या किस रेंज की फ्रीक्वेंसी को जनरेट करता है। तो हमने क्या कहा, ऑसिलेशन की फ्रीक्वेंसी, ठीक है, या फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन भी आप कह सकते हैं। तो ऑसिलेशन की फ्रीक्वेंसी कि जो सिग्नल निकल कर आता है वो किस फ्रीक्वेंसी का निकल कर आता है, ऑसिलेशन की फ्रीक्वेंसी, ठीक है, फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन जिसे हम कहते हैं। देखिएगा, ठीक है, तो यहाँ से क्या कहा स्टूडेंट आपका, ऑसिलेशन की फ्रीक्वेंसी या फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन। तो फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन की अगर मैं बात करता हूँ तो मैंने कहा कि फ्रीक्वेंसी मतलब एफ और ऑसिलेशन मतलब ओ, तो F O is equals to ये आता है one upon two into pi into R into C. और ये आर और सी आपने देखे थे कहाँ पर थे आपके, रजिस्टर आपके फीडबैक एलिमेंट पर थे, ये आर ये सी। तो इनका मान आपको रख देना है अगर आपके एग्जामिनेशन में यहाँ से इस प्रकार का कभी छोटा सा क्वेश्चन पूछता है, ठीक है, अगर न्यूमेरिकल क्वेश्चन या फॉर्मूला पूछता है तो आपको ये फॉर्मूला याद होना चाहिए, तभी आप इसको कर पाएँगे। ठीक है, रजिस्टर are आपका फीडबैक पर लगा था और कैपेसिटर सी भी आपका फीडबैक पर लगा था। अच्छा, कई एग्जाम में क्या करता है, इसी फॉर्मूले को लिखने का तरीका बदल देता है बस। कैसे कि वो वन अपॉइंट टू पाई को देखता है कि ये तो कांस्टेंट, ये तो सॉल्व हो जाएँगे, तो फिर फॉर्मूला बनता है zero point one five nine और divide by R into C. ठीक है, तो ये फॉर्मूला इस तरह से भी बन सकता है अगर आप वन अपॉइंट टू पाई को सॉल्व कर लेंगे, मतलब टू पाई से डिवाइड कर दीजिए वन को। ठीक है, इतना। फिर यहीं से बात आती है स्टूडेंट आप लोगों की कि किस रेंज की फ्रीक्वेंसी, ये तो हमने एक फॉर्मूला कहा कि इससे हम वैल्यू निकाल लेंगे। ठीक है, तो अब बात करते हैं आपका कि किस रेंज की फ्रीक्वेंसी यहाँ जनरेट होती है। ठीक है, तो अब यहाँ पर हम लिख रहे हैं कि फ्रीक्वेंसी रेंज, ठीक है, क्या कहा स्टूडेंट आपका, फ्रीक्वेंसी रेंज, कि किस रेंज की फ्रीक्वेंसी को ये जनरेट करता है। तो स्टैंडर्ड अगर हम कहें वेन ब्रिज की बात हम लोग कर रहे हैं, तो वेन ब्रिज के लिए एक बात याद रखें कि वेन ब्रिज किस रेंज की फ्रीक्वेंसी को जनरेट कर सकता है आपका, ये जनरेट कर सकता है एक हर्ट्ज से लेकर आपके एक मेगा हर्ट्ज तक। ठीक है भाई, फेज शिफ्ट था तो वो दस मेगा हर्ट्ज तक जा रहा था। यहाँ अगर हम लोग बात करते हैं किसकी, ये वेन ब्रिज की, तो ये सिर्फ कितना जनरेट कर सकता है स्टूडेंट आपका, ये सिर्फ हमारा वन मेगा हर्ट्ज तक ही जनरेट कर सकता है। और कम फ्रीक्वेंसी जनरेट करने के कारण इस पर बेस्ड एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बनता है। और आप अगर इसका प्रैक्टिकल प्रायोगित्मक रूप भी देखें तो प्रैक्टिकली इसे एक स्पेसिफिक जगह भी यूज किया जाता है। ठीक है, तो अब अगली बात आती है इसके वेन ब्रिज ऑसिलेटर के अनुप्रयोग। ठीक है, इसके यूजेस आप कह सकते हैं या एप्लीकेशंस आप कह सकते हैं। ठीक है, तो अनुप्रयोग देखते हैं अब हम इसके वेन ब्रिज ऑसिलेटर के। ठीक है, कहने का मतलब आपका एप्लीकेशंस हम लोग अब लिख रहे हैं कि वेन ब्रिज ऑसिलेटर के क्या-क्या एप्लीकेशंस होते हैं, कहाँ कहाँ पर हम इसे प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले बात आती है, अगर मैं यहाँ से देखूँ कि वेन ब्रिज का प्रयोग कहाँ होता है, निम्न आवृत्ति के सिग्नल को जनरेट करने के लिए। तो हमने सबसे पहले बात लिखी कि इसका प्रयोग, ठीक है, क्या कहा हमने, इसका प्रयोग निम्न आवृत्ति की, इसका प्रयोग निम्न आवृत्ति के सिग्नल को या निम्न आवृत्ति के सिग्नल को जनरेट करने के लिए, ठीक है, सिग्नल को, ठीक है, इसका प्रयोग निम्न आवृत्ति के सिग्नल को जनरेट करने के लिए, ठीक है, सिग्नल को जनरेट करने के लिए किया जाता है, जनरेट करने के लिए किया जाता है, के लिए, ठीक है, जनरेट करने के लिए किया जाता है। तो निम्न आवृत्ति की फ्रीक्वेंसी, निम्न आवृत्ति का सिग्नल कहिए या फिर लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल आप कह सकते हैं कि इसका यूज हम लोग कहाँ करते हैं, लो फ्रीक्वेंसी के सिग्नल को जनरेट करने के लिए। लो फ्रीक्वेंसी की बात को अगर लिखे तो एग्जामिनर आपको ऐसे भी लिख सकता है, ठीक है, कि लो को ही ये क्या लिख सकता है, ऑडियो भी लिख सकता है। तो इस बात को ये ऐसे भी लिख सकता है, ऑडियो फ्रीक्वेंसी को जनरेट करने के लिए, ठीक है, क्या कहा, ऑडियो फ्रीक्वेंसी को, ठीक है, इसी बात को ये ऐसे भी कह सकता है, ऑडियो फ्रीक्वेंसी को जनरेट करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है, जनरेट करने में, ठीक है। तो इसको इतना ही लिख रहा हूं कि ऑडियो फ्रीक्वेंसी को जनरेट करने में भी इसका प्रयोग होता है। तीसरा और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्टूडेंट, ठीक है, यहीं से अगर मैं बात भी करता हूं जो अक्सर एग्जाम में भी पूछता है, इस ऑसिलेटर का प्रयोग, ठीक है, इस ऑसिलेटर का प्रयोग, इस ऑसिलेटर का प्रयोग, ठीक है, कहाँ होता आपका, लैबोरेटरीज में, ठीक है, जो लैब होती है आपकी, इसका प्रयोग लैबोरेटरीज, ठीक है, लैबोरेटरीज में किया जाता है, ठीक है। जितनी भी आपकी लैब होती है वहां पर आपका इसी फ्रीक्वेंसी का प्रयोग होता है, या इसी रेंज की फ्रीक्वेंसी या इस ऑसिलेटर का प्रयोग होता है। चलिए तो इसे फटाफट से नोट कर लें स्टूडेंट। ये था हमारा वेन ब्रिज ऑसिलेटर, ठीक है। क्या क्या कहा स्टूडेंट आपके, अगर मैं शुरुआत से आपको समझाता भी हूँ, हमने सिंपल सी बात कही कि आपको बेसिक सी जो बात याद रखनी है वो थी स्टूडेंट आपकी किस तरह से, ध्यान से देखेगा कि हमने सिंपल क्या कहा आपका कि दो ट्रांजिस्टर स्टेज होती हैं, फीडबैक पर वेन ब्रिज कनेक्टेड होता आपका, ठीक है। अगली बात हमने क्या कही कि पहली स्टेज से 180 डिग्री, दूसरी से माइनस एक सौ अस्सी डिग्री या उसका जस्ट अपोजिट, तो टोटल जीरो डिग्री का फेज शिफ्ट हो गया। तो यहाँ टोटल, और अगर हम वेन ब्रिज के रिस्पेक्टिवली बात करते हैं तब भी जीरो डिग्री का फेज शिफ्ट आता है। फिर बात आई कि इस ऑसिलेटर को पॉजिटिव या नेगेटिव किसी भी प्रकार के फीडबैक से बनाया जा सकता है, ठीक है। फिर अगला हमने देखा, यहीं से जब हमने बात की कि फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन, कि कितने फ्रीक्वेंसी के सिग्नल को ये जनरेट कर सकता है, तो हमने देखा फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन के लिए हमने स्टैंडर्ड फॉर्मूला लिखा। तो यहाँ हमने दो फॉर्मूले देखे, one upon two pi into R into C, ये वन अपॉन टू पाई को सॉल्व किया तो जीरो पॉइंट वन, वो जीरो पॉइंट वन फाइव नाइन निकल कर आ गया। फिर दूसरी बात को अगर मैं देखता हूं तो वहीं दूसरी बात हमने क्या कही, फ्रीक्वेंसी रेंज एक हर्ट्ज से लेकर एक मेगा हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी रेंज होती है। फिर बात आई इसके एप्लीकेशन की कि कहाँ कहाँ यूज करते हैं, तो निम्न आवृत्ति के सिग्नल को जनरेट करने के लिए, ऑडियो फ्रीक्वेंसी को जनरेट करने के लिए, या फिर लैबोरेटरीज में इसका प्रयोग करते हैं, ठीक है। एक छोटी सी बात रह गई स्टूडेंट आपकी इसके लिए गेन की, ठीक है, कि गेन कितना होता है। जैसे हमने देखा था किसके केस में, फेज शिफ्ट के केस में, तो गेन कितना आया था आपका 29। तो यहाँ याद रखिएगा आप लोग कि वेन ब्रिज ऑसिलेटर के लिए, ठीक है, यहाँ से मैं लिख भी देता हूँ वेन ब्रिज ऑसिलेटर के लिए कि अगर ऑसिलेटर आपका वेन ब्रिज से बना हुआ है, वेन ब्रिज ऑसिलेटर के लिए गेन, ठीक है, कि यहाँ पर जो गेन होता आपका के लिए गेन, ठीक है, वो कितना होता आपका गेन जो निकल कर आता है that is equals to 3, कि यहाँ गेन का मान कितना होता आपका 3 होता है। ठीक है, इस बात को याद रखें कि यहाँ पर गेन का मान 3 होता है। चलिए इसे फटाफट से नोट डाउन कर लें, जहाँ पर नहीं समझ आ रहा हो आप लोग पूछ सकते हैं। एक एक बात को ध्यान से देखते रहें, समझते हुए चलें। क्लियर है इतना? चलिए ठीक है, तो मैं आगे बढ़ता हूं। ध्यान से चीज़ों को लिखते रहें, कमेंट्स में टाइम खराब नहीं करना है। आप लोग बस जो बोर्ड पर चीज़ें चल रही हैं वही आपके फ़ायदे के लिए भी और वही ज़रूरी भी है। ठीक है, ये थे स्टूडेंट अभी तक जो हमने देखे, ये थे आपके ऑडियो फ्रिक्वेंसी ऑसिलेटर, या आप कह सकते हैं निम्न आवृत्ति के ऑसिलेटर, निम्न फ्रिक्वेंसी के ऑसिलेटर। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट अब हम लोग, ठीक है, आप कह सकते हैं कि हाई और रेडियो फ्रिक्वेंसी, हाई और रेडियो फ्रिक्वेंसी ऑसिलेटर। ठीक है, थोड़ा सा शॉर्ट में लिख रहा हूं कि क्या कहा आपका हाई रेडियो फ्रिक्वेंसी, यहां से मैंने क्या कहा कि हाई और रेडियो फ्रिक्वेंसी ऑसिलेटर, या इसी बात को आप क्या कहते हैं, इसी बात को अगर मैं हिंदी में लिखूं तो मैं ऐसे कह सकता हूं कि निम्न या फिर, ठीक है, निम्न या फिर ये क्या हो जाएगा आपका रेडियो फ्रिक्वेंसी के ऑसिलेटर, निम्न या रेडियो आवृत्ति, ठीक है, निम्न या रेडियो आवृत्ति ऑसिलेटर, ठीक है, निम्न आवृत्ति ऑसिलेटर। ठीक है, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, निम्न नहीं रेडियो की बात कर रहा हूं, सॉरी। ठीक है, रेडियो क्या होता है स्टूडेंट आपका उच्च आवृत्ति होता है। ठीक है, रेडियो क्या होता है आपका हाई फ्रीक्वेंसी होता है, लिख भी रहा हूं। ठीक है, तो ये क्या कहा आपका हाई मतलब उच्च हो गया, रेडियो आवृत्ति ऑसिलेटर। तो अब हम जो बात कर रहे हैं वो बात कर रहे हैं आपके हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर की, कि हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर कैसे होता है, ये देखिएगा। ठीक है, तो जो अगली बात निकल कर आई है वो है आपकी हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर की। ठीक है, अब हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर में भी बात हम लोग जानते हैं, या अगर मैं कहूँ रेडियो फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर, तो बेसिक मैं आप लोगों को पहले इसका बता चुका हूँ, ठीक है। बेसिक बातें हम इसकी पहले देख चुके हैं जब हमने इसका क्लासिफिकेशन ही देखा था, ठीक है। क्या कहा था स्टूडेंट आपका कि ये जो ऑसिलेटर होते हैं ये किससे बनते हैं आपके फीडबैक परिपथ पर, या इन ऑसिलेटर का, इन ऑसिलेटर में या इन ऑसिलेटर का, ऐसे लिख लेते हैं डायरेक्टली, इन ऑसिलेटर का फीडबैक परिपथ, ठीक है, इन ऑसिलेटर्स का फीडबैक परिपथ, जो फीडबैक सर्किट होता है, फीडबैक परिपथ या फीडबैक सर्किट किससे बना हुआ होता है आपका, प्रेरक व, ठीक है, प्रेरक कहने का मतलब इंडक्टर व संधारित्र, ठीक है, कैपेसिटर जिसे हम कहते हैं, प्रेरक व संधारित्र, इंडक्टर व कैपेसिटर, ठीक है, से बना होता है, से बना होता है, ठीक है। तो मैंने क्या कहा स्टूडेंट आपकी यहाँ से इंपॉर्टेंट बात मैंने एक लिखी है, ठीक है, कि इनका जो फीडबैक परिपथ होता है, इनका जो फीडबैक सर्किट होता है वो किससे बना हुआ होता है स्टूडेंट आपका, यहाँ से अगर मैं लेकर भी चलता हूँ तो वो आपका इंडक्टर या फिर कैपेसिटर से बना हुआ होता है, एल या सी से बना हुआ होता है, ठीक है। तो ये है उच्च आवृत्ति के ऑसिलेटर। फिर अगली बात मैंने यहीं से क्या कही स्टूडेंट, ये चार प्रकार के होते हैं, ठीक है। कितने टाइप के आप ध्यान से देखिएगा, ये चार प्रकार के होते हैं। There are four types of high frequency oscillators, कि ये चार प्रकार के होते हैं, ठीक। अब चारों के नाम आप लोग वैसे ऑलरेडी जानते हैं, फिर भी एक बार याद कराने के लिए फिर भी लिख देता हूं। सबसे पहला जो था, ठीक है, वो था आपका हार्टले ऑसिलेटर, ठीक है, क्या कहा आपका, हार्टले ऑसिलेटर, ठीक है। सबसे पहला जो नाम आता है वो है आपका हार्टले ऑसिलेटर। दूसरी बात अगर मैं करता हूं तो दूसरा आता आपका क्रिस्टल ऑसिलेटर, ठीक है। अगला जो नाम आता है वो है आपका क्रिस्टल ऑसिलेटर। हिंदी में आगे लिखूंगा जब हेडिंग डलवाऊंगा, अभी यहाँ पर इंग्लिश में लिख दे रहा हूँ चारों, ठीक है। फिर तीसरा आता है स्टूडेंट आपका, ये तो हो गया क्रिस्टल ऑसिलेटर। एक मिनट, हार्टले के बाद आपको याद रखना है जो इसके ठीक अगर मैं सिक्वेंशियली लिखता हूँ तो वो आता आपका कॉलपिट्स ऑसिलेटर, ठीक है। ये कौन सा होता है आपका कॉलपिट्स ऑसिलेटर। इसी का इंप्रूव्ड वर्जन अगर मैं कहता हूं तो ये आता आपका क्लैफ ऑसिलेटर, ठीक है, ये होता आपका क्लैफ ऑसिलेटर। और फोर्थ और सबसे इंपॉर्टेंट ऑसिलेटर जो सबसे ज्यादा प्रयोग भी होता है और जहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं वो है स्टूडेंट आप लोगों का क्रिस्टल ऑसिलेटर, ठीक है, वो कौन सा आपका क्रिस्टल ऑसिलेटर है। ठीक है, तो उच्च आवृत्ति के ऑसिलेटर चार प्रकार के होते हैं। हाई फ्रीक्वेंसी के जो ऑसिलेटर होते हैं आपके, वो फोर टाइप्स के होते हैं। ठीक है, वन बाय वन ध्यान से देखिएगा कि सबसे पहले क्या कहा आप लोगों का हार्टले ऑसिलेटर होता है। ठीक है, फिर होता है स्टूडेंट आप लोगों का कॉलपिट ऑसिलेटर। ठीक है, फिर इसी सीक्वेंस में अगर मैं बात करता हूं तो फिर होता है आपका क्लैप ऑसिलेटर, और सबसे लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट ये है आप लोगों का क्रिस्टल ऑसिलेटर। चार टाइप के क्या होते हैं हमारे ऑसिलेटर होते हैं। कौन से? जब हम बात करते हैं किसकी, रेडियो फ्रिक्वेंसी की उच्च आवृत्ति की, तो उच्च आवृत्ति के ऑसिलेटर आपके चार प्रकार के होते हैं, जो कि चारों के चारों आपके सामने पर हैं। आप इन्हें देख भी सकते हैं कि ये चार टाइप आपके या फोर टाइप्स आपके कौन से हैं। ठीक है, तो इनमें सबसे इंपॉर्टेंट बात और जो कॉमन बात है वो ये याद रखनी है स्टूडेंट कि ये सारे के सारे ऑसिलेटर, इनके जब आप फीडबैक देखेंगे तो वहां फीडबैक पर या तो आपका इंडक्टर लगा होगा या तो कैपेसिटर लगा होगा। तो इंडक्टर और कैपेसिटर से ही इनका फीडबैक बनता है। ठीक है, किससे बनता है आपका? इंडक्टर या कैपेसिटर को लगाकर ही इनके फीडबैक को बनाया जाता है। ठीक है, तो लिख लें इसे कि चार प्रकार के क्या होते हैं, हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर या फिर रेडियो फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर होते हैं। ठीक है, आप लोग स्क्रीनशॉट लेते रहें डायरेक्टली। ठीक है, कमेंट्स पर ध्यान ना दें, ठीक है, क्योंकि मुझे नहीं लगता है कोई डाउट आएगा। इन केस फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप लोग उसे जो ऑफिशियल नंबर ऊपर दिख रहे हैं उन पर हेल्पलाइन नंबर पर अपने डाउट्स को भेज सकते हैं। ऑफलाइन कमेंट्स में भी आप लोग लिख सकते हैं। ठीक है, पर अभी सिर्फ आप स्क्रीन पर ध्यान दें और अपनी नोटबुक पर ध्यान दें। ठीक है, अभी कोई कमेंट नहीं करना है, इतना ठीक है। चलिए, तो अब मैं बात करता हूं स्टूडेंट आप लोगों के आगे, अब वन बाय वन हम इन्हें लेकर चलते हैं। तो सबसे पहला नाम अब लिखते हैं स्टूडेंट हम लोग, तो फर्स्ट जो नाम था वो था आपका हार्टले ऑसिलेटर। तो सबसे पहले लिखिएगा हार्टले, ठीक है, सबसे पहला जो आपका that is Hartley oscillator, ठीक, हार्टले ऑसिलेटर, ठीक है। तो सबसे पहला जो नाम है आपका that is Hartley oscillator. Hartley oscillator से रिलेटेड सबसे पहला क्वेश्चन इसके सर्किट डायग्राम से संबंधित है। ठीक है, वो कौन सा है? आपको क्वेश्चन पूछता है कि निम्न में से कौन सा ऑसिलेटर टैप्ड इंडक्टिव ऑसिलेटर कहलाता है। क्या कहा? Which of the following oscillator is known as tapped inductive oscillator. ठीक है, तो इसे सबसे पहली बात लिखिएगा इसे, और क्या कहते हैं इसे, टैप्ड इसे टैप्ड इंडक्टिव, इसे टैप्ड इंडक्टिव ऑसिलेटर भी कहते हैं, इसे टैप्ड इंडक्टिव ऑसिलेटर भी कहते हैं, कि इसे टैप्ड इंडक्टिव ऑसिलेटर भी कहते हैं। क्या कहा स्टूडेंट आपका कि इसको क्या कहते हैं, टैप्ड इंडक्टिव ऑसिलेटर भी कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ से हमने देखा कि ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है कि टैप्ड इंडक्टिव ऑसिलेटर कौन सा होता है। तो टैप्ड इंडक्टिव ऑसिलेटर हमारा हार्टले ऑसिलेटर ही होता है। बशर्ते बात आती है अब कि इसे ऐसा कहते क्यों है, वो कारण क्या है कि इसे टैप्ड इंडक्टिव कहते हैं। तो टैप्ड इंडक्टिव कहने का कारण है, आप इसका ट्रांजिस्टर बाइसिंग सर्किट बनाइए। ये आपका ट्रांजिस्टर लग गया, ये आपके दो बाइसिंग रजिस्टर, ये सबके सबसे पहले आपके एमीटर और कलेक्टर पर दो रजिस्टर लगे हुए हैं। ठीक है, ये क्या आपके दो रजिस्टर लगे हैं। फिर यहाँ से हमने क्या कहा कि बाइसिंग को स्टेबल करने के लिए दो रजिस्टर हमारे बेस पर और ये इस तरह से कनेक्ट होते हैं। ठीक है, ये यहाँ कुछ इस प्रकार से कनेक्शन होता है। ये एरो लग गया, तीर का निशान लग गया। तो जहाँ तीर का निशान होता, हमने पहले भी कहा था आपसे कि वही क्या होता है, एमीटर। तो इसके अकॉर्डिंग ये रजिस्टर हो गया एमीटर का। ठीक है, ये ऊपर वाला टर्मिनल हो गया कलेक्टर, तो ये रजिस्टर हो गया आपका कलेक्टर रजिस्टर। ठीक है, बाकी बीच वाले टर्मिनल को सब लोग जानते हैं कि ये क्या आपका बेस टर्मिनल। फिर दो रजिस्टर R1 और R2 के हैं, बाइसिंग को स्टेबल करने के लिए यहाँ पर लगाए गए हैं। ठीक है, फिर अगली बात आती है, यहीं से अगर मैं कहता हूँ तो ये मैंने क्या दे दी, यहाँ पर सप्लाई दे दी VCC। ठीक है, नीचे मैंने क्या कहा, अभी नहीं कर रहा हूँ, करना मुझे वहां पर ग्राउंड है। ठीक है, तो इसको ग्राउंड अभी नहीं कर रहा हूँ, पहले मैं आप लोगों को फीडबैक सर्किट दिखाता हूँ। ठीक है, अब इस सर्किट को ध्यान से देखिएगा स्टूडेंट। हमने क्या कहा कि फीडबैक पर सर्किट कैसा है आपका। फीडबैक सर्किट की अगर हम बात करते हैं, टैप्ड इंडक्टिव। टैप्ड इंडक्टिव कहने का मतलब क्या है स्टूडेंट आपका, कि यहां से अगर मैं कहूं भी कि ये एक इंडक्टर और ये एक इंडक्टर, या इसी बात को मैं ऐसे भी कह सकता हूं कि मैं सिंगल इंडक्टर को लूं और उसे सेंटर से ग्राउंड कर दूं। ठीक है, तो ये मैंने यहां से क्या कहा कि ये हमारा कैसे है, यहां से ग्राउंड है। तो अब ये जो सर्किट बना है इसे कहते हैं कि ये हमारे दो इंडक्टर थे L1 और L2, दोनों कैसे हो गए, ग्राउंड हो गए बीच से, ये दोनों का एक कॉमन पॉइंट ग्राउंड हो गया। इसी बात को आप ऐसे भी कह सकते हैं कि सिंगल इंडक्टर लीजिए और उसे सेंटर से ग्राउंड कीजिए। तो इस बात के लिए इसे क्या कहा हमने, टैप्ड इंडक्टिव कहा। ठीक है, और इसके साथ बाकी सर्किट अभी पूरा नहीं हुआ है। यहाँ एक इस तरह से क्या लगा होता आपका, कैपेसिटर भी लगा हुआ होता है। यहाँ से क्या होता आपका, इस तरह से ये कैपेसिटर भी कनेक्टेड होता है समांतर क्रम में। तो ये कैपेसिटर सी लग गया। तो ये जो सर्किट मैंने इतना बनाया है स्टूडेंट आपके सामने पर, ये हमारा क्या है, ये हमारा फीडबैक सर्किट है। ठीक है, ये क्या इंडिकेट कर रहा हमारे फीडबैक को। यहाँ ऊपर ये टर्मिनल ग्राउंड होना था तो मैंने दोनों को कॉमन ग्राउंड कर दिया कुछ इस तरह से। ठीक है, आप दोनों को कॉमन ग्राउंड कर सकते हैं और चाहो तो अलग अलग ग्राउंड भी ले सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है, तो अब इस सर्किट को हम लोग पूरा कर लेते हैं। तो यहाँ से कैसे हो जाएगा कि ये आउटपुट था, ये ऐसे कुछ आउटपुट निकलता है, ठीक है। तो ये आउटपुट का ही पार्ट आपका फीडबैक पर ये इस तरह से इनपुट पर जाकर कनेक्ट हो रहा है, ठीक है। ये क्या कहा आपका इनपुट पर कनेक्ट हो रहा है, ठीक है। एक मिनट, हाँ, ठीक है। तो क्या कहा स्टूडेंट, इसके सर्किट की बात हम कर रहे थे, ये आउटपुट को इनपुट पर कनेक्ट किया, तो ये इनपुट पर इसे पहुंचाते हैं पहले, ये भी एक कैपेसिटर लगा दिया। डायरेक्ट हम कभी भी किसी भी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट पर सप्लाई नहीं देते हैं, अपनी सिक्योरिटी पर्पज से रजिस्टर कैपेसिटर इनको हम लोग लेकर चलते हैं प्रोटेक्शन पर्पज के लिए। तो ये हमारा आ गया सी बी, ये आ गया हमारा सी सी, ठीक है। ये हमारा था आउटपुट वोल्टेज we out, और नीचे ये जो सर्किट हमारा जो मैंने ग्रीन पेन से बनाया है ये हमारा फीडबैक सर्किट है, ठीक है। तो अब इस सर्किट को देख सकते हैं स्टूडेंट आप लोग, ये जो सर्किट आपके सामने पर है, ठीक है, ये सर्किट है स्टूडेंट हमारा। यहाँ से अगर मैं लेकर भी चलूँ तो this is phase, ये आपका क्या है, हार्टले ऑसिलेटर का सर्किट है, ठीक है। इस सर्किट को अगर आप देखते भी हैं तो ये क्या स्टूडेंट आप लोगों का, this is Hartley oscillator. यहाँ मैं लिख भी देता हूँ कि फिगर, ये क्या आपका हार्टले, हार्टले ऑसिलेटर, ठीक है। ये क्या आपका हार्टले ऑसिलेटर। भाई कुछ अलग बात याद नहीं रखनी, एक तो ट्रांजिस्टर है वो तो एम्पलीफायर है, उसी पर हमें फीडबैक लगाना है। याद जो रखना है वो नीचे वाला सर्किट रखना है। तो क्या है आपका, अब इस सर्किट के बारे में हम लोग लिखते हैं। हमने बात कही भी किसे हम लोग क्या कहते हैं, टैप्ड इंडक्टिव ऑसिलेटर भी कहते हैं। क्यों कहते हैं, हम इस बात को देखते हैं कि इस ऑसिलेटर के या इस ऑसिलेटर में, ठीक है, यहां से देखिएगा कि इस ऑसिलेटर में इस ऑसिलेटर में फीडबैक पर, इस ऑसिलेटर में फीडबैक पर, इस ऑसिलेटर में फीडबैक पर, ठीक है, इस ऑसिलेटर में फीडबैक पर क्या होता है आपका, एक इंडक्टर को, ठीक है, जिसे आप प्रेरक भी कहते हैं, एक इंडक्टर को सेंटर से, एक इंडक्टर को सेंटर से या, या तो एक इंडक्टर को करो सेंटर से या फिर, ठीक है, या दो इंडक्टर्स को, या दो इंडक्टर्स को कॉमन पॉइंट से, कॉमन पॉइंट से, ठीक है, कॉमन पॉइंट तो है इनका ही, दोनों का, इसका भी है इसका भी है, कॉमन पॉइंट से जहाँ पर वो मिल रहे हैं, कॉमन पॉइंट से ग्राउंड, ग्राउंड करके, कॉमन पॉइंट से ग्राउंड करके किसके समांतर में है, करके एक संधारित्र के या एक कैपेसिटर के, एक कैपेसिटर के समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, एक कैपेसिटर के समांतर क्रम में, एक कैपेसिटर के समांतर क्रम में जोड़ा जाता है, ठीक है, एक कैपेसिटर के समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। तो ये कहानी आ गई इसके फीडबैक के लिए, ठीक है। हमने सिंपल सी बात क्या कही कि अगर हम फीडबैक को यहाँ से इसके फीडबैक को अगर हम लेकर भी चलते हैं तो हमने क्या कहा स्टूडेंट, आपका जो बात आपको याद भी रखनी है कि यहाँ जो फीडबैक होता है वो कैसे होता है आपका, ठीक है। अगर हम बात भी करते हैं तो एक इंडक्टर को या तो सिर्फ एक इंडक्टर लेकर चलिए या फिर दो इंडक्टर को, एक इंडक्टर होगा तो सेंटर से ग्राउंड करना है, दो इंडक्टर होंगे तो कॉमन पॉइंट से उसे ग्राउंड करके किसके पैरेलल में जोड़ा गया आपका, कैपेसिटर के पैरेलल में, कैपेसिटर के समांतर में इसे जोड़ा जाता है, ठीक है। और यहाँ पर बात ध्यान से देखिएगा स्टूडेंट आपकी कि ये जो बात निकल कर भी आई है कि एक इंडक्टर को सेंटर से या दो इंडक्टर के कॉमन पॉइंट को ग्राउंड करना, ठीक है, इसी वजह से क्योंकि ग्राउंड को ही हम लोग क्या कहते हैं स्टूडेंट, टैप्ड कहते हैं या टैपिंग कहते हैं, ठीक है, तो इसीलिए इसको क्या कहते हैं, टैप, टैप्ड इंडक्टिव फीडबैक या फिर टैप्ड इंडक्टिव ऑसिलेटर भी कहते हैं। इतना ठीक है। अब बात आती है यहां से कि कितनी फ्रीक्वेंसी का ऑसिलेशन जनरेट होगा, तो इसे फटाफट से लिख लें, पहले नोट डाउन करते रहें और साथ के साथ इसका स्क्रीनशॉट जरूर लेते रहें।
हो गया। चलिए, तो ये है आपका। अब यहाँ से अब आगे बढ़ते हैं, किस फ्रीक्वेंसी का सिग्नल जनरेट होगा या कितनी फ्रीक्वेंसी का सिग्नल जनरेट होगा। ठीक है, तो हमने क्या कहा कि ऑसिलेशन कितनी फ्रीक्वेंसी का हो रहा है या ऑसिलेशन कितने से हो रहा है, तो देखिएगा। ठीक है, फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन, इंग्लिश वाले स्टूडेंट लिख लें, फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन, ऑसिलेशन की आवृत्ति या ऑसिलेशन की फ्रीक्वेंसी। ठीक है, फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशंस। ठीक है, तो यहाँ फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन जो निकल कर आता है वो ध्यान से देखिएगा। हमने कहा फ्रीक्वेंसी ऑसिलेशन मतलब जीरो या नॉट लगा दिया या ओ लगा दिया। फॉर्मूला बनता है वन अपॉन जो हमारा रेजोनेंस सर्किट के लिए फॉर्मूला होता है two pi under root L, दो थे तो इसलिए हमने इक्विवेलेंट कहा कि एल इक्विवेलेंट इंटू सी। ठीक है, ये इस तरह से हमने लिख दिया कि कितना आ जाएगा one upon two pi under root of L into C. ठीक है, तो ये कुछ इस तरह से निकल कर आ जाएगा one upon two pi under root L equivalent into C, L into C. ठीक है, अब इसी बात को अगर मैं आगे देखता हूँ, यहीं से अगर मैं आगे से प्रोसीड करता हूँ, तो मैंने क्या कहा कि एल इक्विवेलेंट यहाँ पर लिखा है। तो भाई एक बात बताइए कि अगर मैं यहाँ से इस तरह से कहूँ कि ये हमारा क्या है, एक इंडक्टर है, ठीक है, और एक ये हमारा क्या है, दूसरा इंडक्टर है। ठीक है, इस तरह से दो इंडक्टर कनेक्टेड हैं आपके। ठीक, ये हमने कहा यहाँ से अगर मैं लेकर भी चलता हूँ, भाई दो इंडक्टर या दो प्रेरक जब हमारे श्रेणी श्रृंखला में सीरीज में कनेक्टेड होते हैं, ठीक है, तो इस स्थिति में मैंने सबसे पहले क्या कहा कि ये नॉर्मल केस है। जब मैंने यहाँ पर क्या कहा कि ये मेरा इंडक्टर L1 है और ये मेरा इंडक्टर L2 है, तो इस स्थिति में अगर मैं आपसे कहूँ कि इक्विवेलेंट इंडक्टेंस कितना होगा, तो आप बिल्कुल तेजी से कहेंगे कि सर दोनों सीरीज में हैं तो इसका मतलब L1 plus L2 होगा। ठीक है, तो फिर उस स्थिति में ये ऐसे आ जाएगा। और अगर कभी सर्किट में उसने आपको कुछ बनाकर दिया, कैसे कि ये तो बनाकर दिया ही, ठीक है, एक मिनट, हाँ, यहाँ से पहला केस ये ले लिया मैंने और दूसरा केस मैंने ये ले लिया। ठीक है, तो कहने का मतलब क्या आपका कि अभी मैं इन दोनों बातों को भी समझाऊँगा आपको। ठीक है, मेरा सिंपल सा मीनिंग है कि यहाँ अगर हम लोग देखते हैं, यहाँ पर लिख लेता हूँ कि ये एल इक्विवेलेंट निकल कर आ गया।
अब ये देखिएगा कि अगर इस सर्किट में मैंने ये कहा कि इसके साथ साथ मुझे और क्या कहानी गिवन है कि पहला कंडीशन मैंने कहा कि ये डॉट यहाँ और ये एक डॉट यहाँ, कहने का मतलब ये क्या इंडिकेट कर रहे हैं स्टूडेंट, ये इंडिकेट कर रहा है हमारे म्यूचुअल इंडक्टेंस एम को, ठीक है। या फिर यही चीज ऐसे कि इसके भी बाद में, ठीक है भाई यहाँ भी शुरुआत में था, यहाँ भी शुरुआत में, यहाँ हमने क्या कहा इसके भी बाद में और इसके भी बाद में, तो ये हमने कहा कि ये हमारा म्यूचुअल इंडक्टेंस एम को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो उस स्थिति में भाई ये एक केस है आपका, और वहीं दूसरा केस अगर मैं देखूं, दूसरे केस को अगर मैं लेकर चलता हूं तो दो केस हमारे ऐसे भी बन सकते हैं स्टूडेंट। अभी देखिएगा फर्स्ट, ठीक है, और ये देखें ये आ गया आपका सेकंड, ठीक है। अब यहां हमने क्या कहा कि इसके हिसाब से तो हमने देख लिया, अब दूसरी बात हमने क्या कही कि ये हमने कहा कि या तो इसका जब पहले पर था तो यहाँ दूसरे पर डॉट था, एंड पर डॉट था, यहाँ इसके एंड पर था और यहाँ इसके शुरुआत में था। अब ध्यान से देखिएगा, कहने का मतलब क्या है स्टूडेंट आपका कि यहाँ से जहां से करंट एंटर कर रही है, पहले इंडक्टर के लिए भी एंटरिंग पॉइंट पर था और दूसरे इंडक्टर के लिए भी एंटरिंग पर था। यहां देखते हैं तो पहले इंडक्टर के भी आपके आउट पॉइंट पर था और ये भी इसके आउट पॉइंट पर था। तो इसका मतलब ये तो सेम केस है आपका। इन दोनों को अगर हम देखते हैं तो ये कहने का मतलब है कि जब म्यूचुअल इंडक्टेंस कैसे है आपका, इसी बात को अगर मैं कहूं भी तो ये हमारा कैसा केस है आपका, ये हमारा सपोर्टिव केस है कि जब डायरेक्शन सेम है सपोर्टिव केस है, ठीक है। ये क्या हमारा सपोर्टिव केस है। कैसे सपोर्टिव है, पहले इंडक्टर के लिए भी डॉट से करंट एंटर कर रही है, दूसरे इंडक्टर के लिए भी डॉट से एंटर कर रही है, पहले के लिए भी डॉट से बाहर जा रही है, दूसरे के लिए भी डॉट से बाहर जा रही है। तो सपोर्टिव केस को अगर मैं लेकर चलता हूं और मैंने अब आपसे कहा कि यहां अब आपको इक्विवेलेंट इंडक्टेंस लिखना है, तो तब हम लोग क्या लिखते हैं, L1 plus L2 और प्लस टू ऑफ एम या ट्वाइस ऑफ एम, ठीक है। तो उस स्थिति में फिर हमारा ये फॉर्मूला आ जाता है, ठीक। वहीं दूस-, सॉरी, दूसरी बात अगर मैं लेकर चलता हूं कि यहां आपने देखा, आपने क्या कहा कि सर पहले के लिए करंट एंटर कर रही है डॉट से, जबकि दूसरे के लिए करंट बाहर निकल रही है डॉट से। पहले के लिए करंट डॉट से बाहर निकल रही है और दूसरे के लिए अंदर निकल रही है, तो मतलब अपोजिट केस चल रहा है। तो ये हमने कहा भी कि ये जो केस होता है ये होता है आपका अपोजिशन केस, ठीक है। ये कौन सा केस है आपका, अपोजिशन का केस है। और अपोजिशन केस में आप याद रखें कि अगर आप इक्विवेलेंट इंडक्टेंस को निकालेंगे तो L1 plus L2 और ये यहाँ पर अपोजिशन है तो minus of twice of M, ठीक है। ये कैसे हो जाएगा आपका, घट जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो फिर इस स्थिति में ऐसे आपका इक्विवेलेंट इंडक्टेंस निकल जाएगा।
तो ये भी कहानी आपको याद रखनी है, ये भी बात आपको याद रखनी है, ठीक है, कि जब इसके रिस्पेक्टिवली जो हमने यहाँ पर जो फॉर्मूला लिखा है उसके रिस्पेक्टिवली जब हम आपसे कहेंगे कि इक्विवेलेंट इंडक्टेंस जब एग्जामिनर आपसे रखने को कहे तो कुछ इस तरह से आप लोगों को ये वैल्यू रखनी है स्टूडेंट, ठीक है। जैसे आपके सामने पर है, कुछ इस तरह से आपको क्या करना है, ये वैल्यूज रखनी है। सही है इतना? ध्यान से देखते रहें, हर एक चीज ऑटोमेटिक क्लियर होते जाएगी। जहां पर ध्यान से नहीं देखेंगे वहीं पर कंफ्यूजन आना ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। इसलिए हर एक चीज को बहुत अच्छे से लेकर चलें, बहुत अच्छे से बनाते हुए, बहुत अच्छे से समझते हुए चलें, ठीक है। फिर जा, अगर फिर भी अगर डाउट बनता है तो वो आप पूछ सकते हैं फिर, ठीक है। ये तो आपका जो पहला केस था ये आपका नॉर्मल केस होता है, ठीक है। यहाँ अगर मैं बात करता हूँ तो ये हमारा सपोर्टिव केस होता है, यहाँ अगर मैं बात करता हूँ तो ये हमारा अपोजिशन का केस होता है। तो तीनों केसेस आपके सामने पर हैं, ठीक। तो अब यहाँ से आप फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशंस निकाल लेंगे कि कितने फ्रीक्वेंसी का ऑसिलेशन आएगा, ठीक है। अब बात आती है कि ये तो हमने कहा, अगर मैं फ्रीक्वेंसी रेंज की बात करता हूं कि कहां से कहां तक की फ्रीक्वेंसी को ही ये जनरेट कर सकता है, तो अब ये लिखिएगा फ्रीक्वेंसी रेंज, ठीक है, कि किस रेंज की फ्रीक्वेंसी को ये जनरेट कर सकता है, ठीक है। लिखिए फ्रीक्वेंसी रेंज। फ्रीक्वेंसी रेंज की अगर मैं बात करता हूं स्टूडेंट, तो ये आपका कहां से, भाई हमें पता है कि कैसा ऑसिलेटर है, हाई फ्रीक्वेंसी का ऑसिलेटर है, ठीक है। तो ये हमें 10 किलो हर्ट्ज से लेकर 100 मेगा हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी को जनरेट कराकर दे सकता है, ठीक है। ये कैसे दे सकता है आपका 10 किलो हर्ट्ज से लेकर आपका 100 मेगा हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी को सही से जनरेट कराकर दे सकता है। क्लियर है इतना? ठीक है। तो ये भी अपने आप में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये भी बात आप लोग ध्यान रखें, ठीक है। चलिए, बात हो गई स्टूडेंट आपके फ्रीक्वेंसी रेंज की। अब इसके लिए गेन और इसके एप्लीकेशंस को देख लेते हैं। अगर आपको लिखने का टाइम नहीं मिल रहा हो तो आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर चलते रहें, ठीक है। दोबारा लिखने से आपका लिखना भी हो जाएगा और चीज़ें रिकॉल होकर आपको याद भी हो जाएंगी। गेन देखते हैं स्टूडेंट, इसके लिए लब्धि अगर हम लोग देखते हैं तो गेन होता है आउटपुट अपॉन इनपुट। तो यहाँ हमने कहा कि सेकंड रिएक्टेंस या second inductive reactance divided by first inductive reactance, ये होता है हमारा गेन, ठीक है। तो हमें पता है कि ये कैसे लिखते हैं हम लोग, ये होता है ओमेगा इंटू एल, तो omega into L two divide by omega into L one, ठीक है। ओमेगा से ओमेगा कैंसिल आउट हो जाएगा तो ये बचेगा आपका कितना, ये ओवरऑल आ जाएगा आपका, यहां से अगर मैं कहता भी हूं, ठीक है, L two upon L one, ठीक है, तो हार्टले ऑसिलेटर के लिए जो गेन निकल कर आता है या हार्टले ऑसिलेटर सर्किट के लिए अगर हम गेन की बात करते हैं, ठीक है, यहाँ से हमने क्या कहा कि किसी भी हार्टले ऑसिलेटर सर्किट के लिए अगर आप यहाँ से लेकर भी चलें कि हमने कहा गेन, तो गेन कितना आता आपका, gain is equal to L two upon L one. अगर मैं ओवरऑल कहूँ तो हम कह सकते हैं कि L two upon L one. ठीक है, ये निकल गया हमारा गेन। ठीक, अगली बात आती है कि कहाँ कहाँ इसे प्रयोग करते हैं। तो हमने कहा हार्टले ऑसिलेटर के अनुप्रयोग। ठीक है, क्या कहा हमने, इसके अनुप्रयोग या इसके एप्लीकेशंस या फिर यूजेस आप कह सकते हैं। ठीक है, हार्टले ऑसिलेटर के अनुप्रयोग या इसके यूसेस। ठीक है, देखिएगा कि कहाँ कहाँ पर हम हार्टले ऑसिलेटर का प्रयोग करते हैं। तो सबसे पहले बात निकल कर आई स्टूडेंट आपकी कि अगर हम यहाँ से कहें भी उच्च आवृत्ति को जनरेट करने के लिए या उच्च आवृत्ति सिग्नल को जनरेट करने के लिए, ठीक है, तो उच्च आवृत्ति सिग्नल को, उच्च आवृत्ति सिग्नल को जनरेट करने में, ठीक है, उच्च आवृत्ति सिग्नल को जनरेट करने में, ठीक है, उच्च आवृत्ति की फ्रीक्वेंसी को जनरेट करने में इसका प्रयोग होता है। ठीक है, दूसरी बात अगर हम लोग देखते हैं तो रेडियो रिसीवर में, ठीक है, रेडियो रिसीवर में भी इसका यूज होता है, रेडियो रिसीवर में। ठीक है, और कहाँ इसे प्रयोग करते हैं, जो रेडियो रिसीवर होते हैं वहाँ पर भी हम इसे यूज करते हैं। ठीक है, तो ये आ गए स्टूडेंट आपके जनरल एप्लीकेशंस किसके, आपके हार्टले ऑसिलेटर के। ठीक, तो उच्च आवृत्ति का पहला ऑसिलेटर हमारा कंप्लीट होता है student, that is Hartley oscillator, या जिसे हम क्या कहते हैं, हार्टले ऑसिलेटर कहते हैं। हमने इसके बारे में कुछ बेसिक बातें जानी जो आप लोग मेरे साथ रिवाइज करें। सबसे पहले हमने कहा कि दो इंडक्टर या सिंगल इंडक्टर को क्या करना है, कॉमन पॉइंट से ग्राउंड करना है, इसीलिए इसे इंडक्टिव ऑसिलेटर या इंडक्टिव फीडबैक ऑसिलेटर भी कहते हैं। फिर ये दोनों इंडक्टर जो होंगे इनको सीरीज वो पैरेलल में जोड़ देना है कैपेसिटर के साथ। ठीक है, तो ये बन गया पूरा फीडबैक सर्किट। फिर दूसरी बात आई आपकी यहाँ पर कितनी फ्रीक्वेंसी जनरेट हो सकती है, तो आपने कहा one upon two pi under root L equivalent into C. अगर नॉर्मल एल होंगे, नॉर्मल प्रेरक होंगे, तो फिर आप सीधे L one plus L two कर देंगे। और अगर म्यूचुअल इंडक्टेंस भी गिवन होगा तो फिर सपोर्टिव और अपोजिशन वाला केस चेक करके फिर उसके बाद आंसर करेंगे। ठीक है, फिर बात आई कि किस रेंज की फ्रीक्वेंसी होती है, तो आपने कहा कि सर ये हमने लिखा भी था कि 100 मेगाहर्ट्ज तक, 10 किलो हर्ट्ज से 100 मेगाहर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी जनरेट हो सकती है। ठीक है, फिर बात आई हमारे गेन की कि गेन कितना होता है आपका, तो गेन अगर मैं यहाँ से ओवरऑल कहूँ तो गेन होता हमारा L two upon L one. ठीक है, जो हमारे गेन का मान आता है that is L two upon L one. अनुप्रयोग में देखते हैं तो उच्च आवृत्ति की फ्रीक्वेंसी के सिग्नल को या उच्च आवृत्ति के सिग्नल को जनरेट कर सकता है। रेडियो रिसीवर में हम इसका प्रयोग करते हैं।
सही है इतना? तो ये था हार्टले ऑसिलेटर। ऐसे ही दूसरा ऑसिलेटर लिखेगा स्टूडेंट। अब फटाफट से हेडिंग डालें, कॉलपिट्स ऑसिलेटर। थोड़ा सा तेज चलूंगा तो आप लोग साथ के साथ लिखते रहें, ठीक है। कॉलपिट्स, कॉलपिट्स ऑसिलेटर, ठीक है। तो अगला जो ऑसिलेटर है ये आपका कॉलपिट्स ऑसिलेटर, ठीक है। तो फटाफट से लिखें कॉलपिट्स ऑसिलेटर। तो जो पहला क्वेश्चन होता है वो इसके सर्किट से ही पूछता हमें, ठीक है। तो मैं इसका सर्किट बना देता हूं। जैसे पिछला हार्टले ऑसिलेटर आपका क्या था, जब हमने कहा भी था तो वो था स्टूडेंट हमारा टैप्ड इंडक्टिव। ये कैसे निकल कर आता है? ये निकल कर आता है स्टूडेंट हमारा टैप्ड कैपेसिटिव। कैसे निकल कर आता है ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले ये आपका कलेक्टर का रेजिस्टेंस, ये ट्रांजिस्टर आ गया, ये आपका एमीटर का रेजिस्टेंस, ठीक है। फिर यहाँ बाइसिंग को स्टेबल करने के लिए लगाए गए दो रेजिस्टेंस, ये लग गए कुछ इस तरह से, ठीक है। यहाँ से हमने कहा कि ये हमारा बेस कनेक्ट हो गया, ठीक है। ये हमने एरो बाहर को बना दिया तो ये एमीटर और ये रजिस्टर, एमीटर रजिस्टर, ठीक है। ये आ गया कलेक्टर का रजिस्टर, ठीक है। यहाँ से हमने सप्लाई दे दी वी सी सी, ठीक है। ये आ गया आपका रजिस्टर आर वन, ठीक है। ये आ गया रजिस्टर आपका are to, ठीक है। ये कुछ इस तरह से हो गया। अब बात आती है फीडबैक सर्किट की। तो फीडबैक कैसे होता है, यहाँ पर आपका दो कैपेसिटर्स को सीरीज में लगाकर, ठीक है, इनके सेंटर पॉइंट को क्या कर दिया जाता है, ग्राउंड कर दिया जाता है। ये कैपेसिटर C1 हो गया, ये कैपेसिटर C2 हो गया, और इस पूरे कॉम्बिनेशन को पैरेलल में जोड़ा जाता है, समांतर क्रम में जोड़ा जाता है एक इंडक्टर के, ठीक है। ये कहाँ जोड़ दिया जाता है, एक इंडक्टर के साथ इसे समांतर में पैरेलल में जोड़ दिया जाता है। तो यहाँ पर अब अगर मैं देखूं भी तो ये पॉइंट यहाँ से ये भी ग्राउंड होना था, तो मैंने दोनों के पॉइंट, दोनों के ग्राउंड पॉइंट को कॉमन कर दिया। दूसरी बात क्या कही कि ये हमारा इस तरह से ये आउटपुट निकल रहा होगा, output voltage V out. Feedback लगाना है तो यहीं से हम लोग इसी आउटपुट को हम लोग क्या कनेक्ट कर देंगे, फीडबैक सर्किट पर, ठीक है। ये यहाँ से कनेक्ट हो गया और ये आपका अप्लाई हो जाएगा कहाँ पर, आपके इनपुट पर। तो ये एक कैपेसिटर लग गया यहाँ पर, ये आ गया आपका ब्लॉकिंग कैपेसिटर या बेस बायस कैपेसिटर जिसे हम कहते हैं, और ये यहाँ इस तरह से कनेक्ट हो गया, ठीक है। तो सर्किट तो आपके सामने पर है, किसका, आपका कॉलपिट्स ऑसिलेटर का, ये आप सर्किट देख सकते हैं, ठीक है। तो ये है स्टूडेंट आपका, यहाँ से अगर मैं लिखूं भी तो this is, ये फिगर आपका कॉलपिट्स ऑसिलेटर, ठीक है। ये क्या आपका कॉलपिट्स ऑसिलेटर, ठीक है, ये क्या हमारा कॉलपिट्स ऑसिलेटर है। ठीक, इस सर्किट की अगर मैं बात भी करता हूं तो this is Colpitts oscillator. ठीक है, ठीक, ये सर्किट आप लोग बनाते रहें साथ के साथ। तो ये बन गया आपका कॉलपिट्स ऑसिलेटर। अच्छा, अब यहीं से अगर मैं बात करता हूं स्टूडेंट इस कॉलपिट्स ऑसिलेटर की, तो अब इसके बारे में सबसे पहले हम इसके सर्किट अरेंजमेंट के बारे में ही बातों को स्टार्ट करते हैं कि क्या-क्या चीज़ें इसके सर्किट में हैं। तो सबसे पहले बात हमने क्या कही, ठीक है, कि कॉलपिट्स ऑसिलेटर की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। तो इस सर्किट के फीडबैक में, इस सर्किट के, इस सर्किट के फीडबैक में, इस सर्किट के फीडबैक में, ठीक है, क्या लगा होता है इस सर्किट के फीडबैक में दो सीरीज में जुड़े कैपेसिटर, दो सीरीज में जुड़े कैपेसिटर, दो सीरीज में जुड़े कैपेसिटर को, दो सीरीज में जुड़े कैपेसिटर्स या संधारित्र को कॉमन पॉइंट से, जो दोनों का कॉमन पॉइंट होगा, कॉमन पॉइंट से ग्राउंड कर दिया जाता है, कॉमन पॉइंट से ग्राउंड कर दिया जाता है, कॉमन पॉइंट से ग्राउंड कर दिया जाता है। ठीक है, वह इस पूरी ब्रांच को, वह इस पूरी ब्रांच को, ठीक है, या इस पूरे कॉम्बिनेशन को भी आप कह सकते हैं, वह इस पूरी ब्रांच को, ठीक है, इस पूरी ब्रांच को कहाँ जोड़ दिया जाता है आपका, इंडक्टर के, वह इस पूरी ब्रांच को इंडक्टर के समांतर, इंडक्टर के समांतर क्रम में, इंडक्टर के समांतर क्रम में जोड़ दिया जाता है, इंडक्टर के समांतर क्रम में जोड़ दिया जाता है। ठीक है, और क्या किया जाता है, इसे इंडक्टर के पैरेलल कॉम्बिनेशन में जोड़ दिया जाता है। ठीक है, अब अगली बात आती है स्टूडेंट आपकी, तो हमने नॉर्मल सी बात कही, ये तो हमने अभी सिर्फ कॉमन बात कही इसके सर्किट अरेंजमेंट को देखते हुए। ठीक है, हमने क्या कहा कि यहाँ पर दो कैपेसिटर को एक कॉमन पॉइंट से क्या कर दिया जाता है, ग्राउंड, और उसके पैरेलल में क्या करते हैं हम लोग, एक इंडक्टर को जोड़ देते हैं। ठीक है, तो दो कैपेसिटर एक जगह से ग्राउंड हो रहे हैं, तो इसे या इस ऑसिलेटर को, ठीक है, ऐसे लिख लेते हैं कि इस ऑसिलेटर को क्या कहते हैं, और इस ऑसिलेटर को टैप्ड, ठीक है, क्या कहते हैं ये देखेगा, इस ऑसिलेटर को tapped capacitive, tapped capacitive oscillator भी कहते हैं, tapped capacitive oscillator, tapped capacitive oscillator भी कहते हैं, ऑसिलेटर भी कहते हैं। ठीक है, तो क्या कहा स्टूडेंट आप लोगों को कि इस ऑसिलेटर को हम लोग क्या कहते हैं, टैप्ड कैपेसिटिव ऑसिलेटर कहते हैं। ये कैसा ऑसिलेटर होता है आपका, टैप्ड कैपेसिटिव ऑसिलेटर होता है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आप लोगों के अक्सर पूछता है। अच्छा, इस क्वेश्चन में आप लोगों ने जब बेसिक इलेक्ट्रिकल पढ़ा होगा तो ड्यूअल नेटवर्क पढ़े होंगे। ठीक है, ड्यूअल कहने का मतलब क्या होता है, सीरीज को पैरेलल में बदलना, इंडक्टर, इंडक्टर की जगह कैपेसिटर को लगाना, ठीक है, ओपन की जगह शॉर्ट सर्किट करना, वोल्टेज की जगह करंट सोर्स को लगाना। तो ये जो फीडबैक सर्किट है स्टूडेंट जरा ध्यान से देखिए, यहाँ दो कैपेसिटर सीरीज में और एक इंडक्टर में, और पिछले सर्किट को देखिए जरा, यहाँ पर क्या था, पिछले सर्किट को अगर हम देखते हैं कि दो इंडक्टर और एक कैपेसिटर, अब अगला जो है वहाँ दो कैपेसिटर और एक इंडक्टर। इसका मतलब इस फीडबैक सर्किट को मैं कंपेयर करूँ अगर किससे, हार्टले ऑसिलेटर के, तो ये फीडबैक जो सर्किट है ये ड्यूअल नेटवर्क है किसका, जो आपके हार्टले ऑसिलेटर में यूज हुआ था। ठीक है, तो आप लिख सकते हैं कि इस सर्किट का फीडबैक या इस सर्किट में प्रयोग हुआ फीडबैक, तो इस सर्किट का फीडबैक, ठीक है, कि इस सर्किट में जो फीडबैक लगा है तो इस सर्किट का फीडबैक, ठीक है, अगर मैं बात भी करता हूं कि इस सर्किट का जो फीडबैक होता है वो हार्टले के फीडबैक से या हार्टले ऑसिलेटर के फीडबैक से, ठीक है, हार्टले के फीडबैक सर्किट का, फीडबैक सर्किट का ड्यूअल नेटवर्क है, ड्यूअल नेटवर्क होता है। तो इस तरह की चीजें भी आपसे पूछ लेता है। तो ये फीडबैक पर जो लगते हैं एक दूसरे के ड्यूअल नेटवर्क लगते हैं। ठीक है, ड्यूअल मतलब कि यहाँ इंडक्टर की जगह क्या है, कैपेसिटर है। क्लियर है इतना? चलिए आप लोग स्क्रीनशॉट जरूर लेते रहें, हाँ, क्योंकि हो सकता है थोड़ा सा लिखने का टाइम कम मिल रहा हो। ठीक, अब बात आती है स्टूडेंट आप लोगों की कि किस ऑसिलेशन की फ्रीक्वेंसी जनरेट होगी। तो आप यहाँ पर अब हम ऐसे लिख लेते हैं कि फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशंस, ठीक है, फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशंस, ठीक है, कि किस फ्रीक्वेंसी के ऑसिलेशंस जनरेट होंगे या कितनी फ्रीक्वेंसी के ऑसिलेशंस जनरेट होंगे।
ठीक है, फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशंस। तो फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशंस की अगर मैं बात करता हूँ तो फ्रीक्वेंसी एफ और oscillation naught, F naught is equals to ये बन जाएगा आपका one upon two into pi, ठीक है, इंटू ये आता आपका अंडर रूट एल इंटू, और दो कैपेसिटर हैं तो हमने कहा सी इक्विवेलेंट। ठीक है, अब दोनों कैपेसिटर कैसे थे आपके, सीरीज में थे, तो यहाँ आप लिख भी सकते हैं। ठीक है, हमने क्या कहा कि वेयर, ठीक है, अगर मैं लिखूं भी कि जो यहाँ इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस निकल कर आएगा, कैपेसिटर का सीरीज कॉम्बिनेशन मतलब C one into C two, C one into C two divided by C one plus C two, ये निकल कर आ जाएगा कुल मिलाकर। ठीक है, तो ये आ गया हमारा इक्विवेलेंट कैपेसिटर। ठीक है, तो इसे भी लिख लें आप लोग, ये हो गई हमारी फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन, कि इतनी फ्रीक्वेंसी का ऑसिलेशन या इतनी फ्रीक्वेंसी का सिग्नल अपना जनरेट होगा। ठीक है, ये आ गया फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन। अब बात आती है कि तो सर हमारा फॉर्मूला अगर हम स्टैंडर्ड कहें एक कि किस रेंज में फ्रीक्वेंसी आएगी, तो अब आप लिख सकते हैं यहाँ से फ्रीक्वेंसी रेंज। ठीक है, कि किस रेंज में फ्रीक्वेंसी या किस रेंज या किस फ्रीक्वेंसी रेंज का सिग्नल आएगा, फ्रीक्वेंसी रेंज। ठीक है, फ्रीक्वेंसी रेंज की अगर मैं बात करता हूं तो यहाँ जो फ्रीक्वेंसी रेंज होती है सेम आपकी हार्टले वाली ही होती है, 10 किलो हर्ट्ज से लेकर 100 मेगा हर्ट्ज तक। ठीक है, 10 किलो हर्ट्ज से लेकर आपके 100 मेगा हर्ट्ज तक ये हमारी आ जाती है यहाँ पर भी फ्रीक्वेंसी रेंज। ठीक है, यहाँ भी सेम होती है 10 किलो हर्ट्ज से लेकर आपके 100 मेगा हर्ट्ज तक। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात आती है इसकी गेन और इसके अनुप्रयोग। तो फटाफट से ये भी देख लेते हैं स्टूडेंट हम लोग, सबसे पहले इसका गेन और फिर इसके यूजेस या अनुप्रयोग। सबसे पहले बात हमने कही गेन, तो गेन हम लोग जानते हैं जो लब्धि होता है वो क्या होता है आपका आउटपुट और इनपुट का अनुपात होता है। ठीक है, तो आउटपुट अपॉन इनपुट होता है। तो ये देखिएगा कि यहाँ से अब अगर मैं कहता भी हूँ कि गेन, तो हमने क्या कहा सेकेंड रिएक्टेंस, तो मतलब आपका second capacitive reactance X C two divide by X C one. हमें पता है कि कैपेसिटिव रिएक्टेंस की अगर मैं बात करता हूँ एक्स सी की, तो ये क्या आता है हमारा one upon omega into C आता है। ठीक है, तो यहाँ one upon omega C two आएगा, यहाँ ओमेगा सी वन आएगा, तो कुल मिलाकर ओमेगा से ओमेगा कट कर सी वन आ जाएगा ऊपर और सी टू आ जाएगा नीचे। तो ये हमारा यहाँ पर गेन निकल कर आ जाता है। इसे अगर मैं देखूं भी, ठीक है, तो ये कैसे हो गया स्टूडेंट आपका, ये देखें यहाँ से कि अगर मैं ओवरऑल गेन की बात कर रहा हूँ, ठीक है, तो गेन क्या निकल कर आ जाता है आपका C one upon C two हमारा गेन आ जाता है। ठीक है, ये हो जाएगा आपका gain C one upon C two. ठीक है, ठीक है, तो ये हो गया गेन। अगली बात आती है स्टूडेंट हमारे इसके, अगर मैं बात करूँ अनुप्रयोग की, कि कहाँ कहाँ पर हम इसे कॉलपिट्स ऑसिलेटर का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो अगला देखते हैं कि कॉलपिट्स ऑसिलेटर का यूज कहाँ कहाँ होता है। ये देखिएगा, तो ये बात निकल कर आ जाती है आपकी अनुप्रयोग। ठीक है, तो अब कॉलपिट्स ऑसिलेटर को अगर हम लोग देखते हैं, ठीक है, तो ये आपका जनरली संचार प्रणाली के युक्तियों में, ठीक है, तो आप कह सकते हैं, सबसे पहले तो यही लिख लेते हैं कि उच्च आवृत्ति सिग्नल को जनरेट करने में, उच्च आवृत्ति, उच्च आवृत्ति सिग्नल जनरेट करने में, उच्च आवृत्ति सिग्नल जनरेट करने में, ठीक है, उच्च आवृत्ति के सिग्नल को जनरेट करने में, ठीक है, उच्च आवृत्ति सिग्नल को जनरेट करने में। ठीक, दूसरी बात आती है आपकी, यहीं से अगर मैं लिखता हूं तो ये आपका संचार कम्युनिकेशन डिवाइसेस में, संचार युक्तियों में, ठीक है, जो आपकी कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन डिवाइसेस होती हैं, तो संचार युक्तियों में भी इसका प्रयोग होता है। ठीक है, चीज़ों को ध्यान से देखें, ऑटोमेटिकली क्लियर होते रहेंगे। ठीक है, ध्यान इधर उधर होगा तो अपने आप चीज़ें स्किप हो जाएँगी। ठीक, हमें क्या याद रखना है स्टूडेंट, यहाँ पर मैंने लिखा भी आपको फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन। ठीक है, अगर मैं कहता भी हूँ कि फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन, तो फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन हमने देखा, फॉर्मूला आपके सामने पर सीरीज कैपेसिटर था, तो C one into C two upon C one plus C two. फिर बात आई आपकी किसकी, फ्रीक्वेंसी रेंज की, तो फ्रीक्वेंसी रेंज आपकी सेम हार्टले वाली ही होती है। ठीक है, फिर बात आई हमारी यहाँ पर गेन की, तो गेन भी हमने देखा कि second reactance upon first reactance. ठीक है, तो ये हमारा गेन भी निकल गया। फिर बात आती है कहाँ कहाँ यूज होते हैं, उच्च आवृत्ति सिग्नल जनरेट करने के लिए और संचार युक्तियों में इसका प्रयोग होता है। तो जरा फटाफट से इस बात को लिख लें, ठीक है, नोट डाउन कर लें इन चीजों को। अगले ऑसिलेटर की तरफ बढ़ते हैं स्टूडेंट। अब हम लोग इसी कॉलपिट ऑसिलेटर में कुछ परिवर्तन किए गए, ठीक है, और परिवर्तन के आधार पर ही तीसरा ऑसिलेटर बना आपका। ठीक है, इसके आधार पर ही आपका क्या निकला, थर्ड ऑसिलेटर निकला। तो यहाँ से ये जो तीसरा ऑसिलेटर अब हमारा निकल कर आता है, यहाँ से अगर हम लोग देखते भी हैं थर्ड ऑसिलेटर को, ठीक है, तो थर्ड जो ऑसिलेटर आता है वो आपका ये था आपका क्लैप ऑसिलेटर। ठीक है, ये क्या था आपका क्लैप ऑसिलेटर। ठीक है, अगला ऑसिलेटर आपका क्लैप ऑसिलेटर।
ठीक है, तो हेडिंग डालें क्लैप ऑसिलेटर। ठीक है, तो क्लैप ऑसिलेटर की अगर मैं बात करता हूं तो क्लैप ऑसिलेटर क्या था स्टूडेंट आप लोगों का, ये परिवर्तन था, वेरिएशन था, चेंज था, मॉड्यूलेशन था, किसमें, कॉलपिट ऑसिलेटर में। ठीक है, तो आप कह सकते हैं इस बात को अगर मैं लिखूं भी, ठीक है, कि ये क्या था स्टूडेंट आप लोगों का, कि ये आपके जो हमारा कॉलपिट ऑसिलेटर था उसका इम्प्रूव्ड वर्जन था। ठीक है, तो यहाँ से अगर मैं कहूँ भी कि यह ऑसिलेटर, यह ऑसिलेटर, इस ऑसिलेटर की अगर मैं बात भी करता हूं, यह ऑसिलेटर कॉलपिट्स ऑसिलेटर का, ठीक है, क्या कहा, यह ऑसिलेटर कॉलपिट्स ऑसिलेटर का, ठीक है, कि ये जो ऑसिलेटर है वो कॉलपिट्स ऑसिलेटर का इम्प्रूव्ड वर्जन है, बढ़ा हुआ वर्जन है, इम्प्रूव्ड वर्जन है, मतलब कुछ सही होकर कुछ और बढ़कर चीजें आई, इम्प्रूव्ड वर्जन है। ठीक है, कि ये क्या आप लोगों का जो हमारा कॉलपिट ऑसिलेटर है उसका इम्प्रूव्ड वर्जन है। अब यहाँ पर चेंज क्या हुआ उस बात को हम लोग देखते हैं डायग्राम से पहले। ठीक है, कि यहाँ मैं पहले आपको डायग्रामेटिकली इसका सर्किट, इसका फिगर दिखाता हूँ, फिर उससे आपको आधी चीज़ें ऑटोमेटिक क्लियर हो जाएंगी। यहाँ से मैंने क्या कहा कि ये सबसे पहले, ठीक है, हम लोग बनाते हैं ट्रांजिस्टर सर्किट को। देखिएगा कि ये हमारा आ गया रजिस्टर, ये आ गया हमारा ट्रांजिस्टर, ठीक है, ये देखिएगा यहाँ से मैंने क्या कहा, ये रजिस्टर, ये आपका ट्रांजिस्टर लग गया, ये एक और रजिस्टर आ गया। ठीक है, फिर इसी तरह से मैं लेकर चलता हूँ ये बाइसिंग को स्टेबल करने वाले रजिस्टर, ये कुछ इस तरह से कनेक्ट हो गए। ठीक है, सर्किट बार-बार इसलिए बना रहा हूँ ताकि साथ के साथ बनाते हुए आपको भी याद हो जाए। वीसीसी, ये आ गया आपका आरसी, ये आ गया आपका आरई। ठीक है, ये रजिस्टर हो गया आपका R1, ये हो गया आपका रजिस्टर R2, ये यहाँ से बेस टर्मिनल कनेक्ट हो गया। ठीक है, तो ये तो हमारा कॉमन सर्किट है, ये हमारा ट्रांजिस्टर सर्किट है। अब बात आती है कि सर यहाँ पर फीडबैक में क्या लगा था, नया क्या था आपका, कि अभी तक जो हमने देखा, हमने क्या देखा था कि एक कैपेसिटर लगा है, ठीक है, और दूसरा भी कैपेसिटर ही लगा है, लगा था ऐसे, ठीक है, और दोनों के सेंटर से क्या किया हुआ था, ग्राउंड किया हुआ था, सही है। अब नया जो मॉडिफिकेशन हुआ वो सिंपल क्या हुआ कि अब एक कैपेसिटर पैरेलल में और लगा, या आप कह सकते हैं कि जो पैरेलल में इंडक्टर था उसके साथ एक कैपेसिटर और जोड़ दिया गया। ठीक है, और ये कैपेसिटर सिंपल कैपेसिटर नहीं था, ये एक यहाँ पर वेरिएबल कैपेसिटर लगाया गया। ठीक है, ये C3 variable था, वेरिएबल कहने का मतलब परिवर्तनशील था, ये फिक्स नहीं था। तो ये कैपेसिटर C1, ये कैपेसिटर C2 और ये आपका L। ठीक है, और यहाँ अब अगर मैं बात भी करता हूँ, यहाँ अगर मैं लिखता भी हूँ तो हमने क्या कहा था कि ये यहाँ से कॉमन ग्राउंडेड थे दोनों के दोनों, ठीक। यहाँ से हमने कहा था कि ये आउटपुट निकाल रहा है तो ये कैपेसिटर हमने कपलिंग के लिए, कनेक्शन के लिए लगाया था, और ये आउटपुट को कनेक्ट किया था हमने यहाँ इस फीडबैक पर, ठीक है। फिर यहाँ से ये फीडबैक को हमने जोड़ा था इनपुट साइड में, तो ये कैपेसिटर लगाकर ऐसे। फिर यहाँ से हमने क्या कहा था, ये इस तरह से आपका कनेक्शन हुआ था, ठीक है। तो अब इसे ध्यान से देखें और इस सर्किट को अब समझें इस बात को कि क्या इम्प्रूवमेंट था और कैसा इम्प्रूवमेंट था, ठीक है। यहाँ से अगर मैं लेकर भी चलता हूँ तो ये देखिएगा, इस सर्किट की अगर मैं बात करूँ, इस सर्किट को अगर आप लोग ध्यान से देखें तो यहाँ पर, ठीक है, एक बात देखकर पता चल रही होगी स्टूडेंट कि अब हमारा क्या है, एक कैपेसिटर बढ़ गया है। भाई ओवरऑल एक कैपेसिटर ही तो बढ़ा है यहाँ पर, ठीक है। ये अगर हम लोग लेकर भी चलते हैं तो ये देखिएगा, ये हमारा यहाँ से क्या है, ये हमारा आउटपुट we out है, ठीक है। ये हमारा कैपेसिटर सी सी, ये कैपेसिटर हमारा सी बी, तो यहाँ ये कैपेसिटर सी थ्री बढ़ा है। और ये जो ऑसिलेटर है स्टूडेंट आपका, ये हमारा क्लैफ ऑसिलेटर है, ठीक है। चाहे तो इस बात को लिख भी लें कि this is Clapp oscillator, ठीक है। यहाँ से हमने क्या कहा, this is Clapp oscillator, ठीक है, this is Clapp oscillator, कि ये क्या आपका क्लैफ ऑसिलेटर है, ठीक है, ये हमारा क्लैफ ऑसिलेटर। अब देखिएगा कि ये बात तो हमने लिख दी कि इंप्रूव्ड वर्जन था किसका, कॉलपिट ऑसिलेटर का। कैसे था वो देखें आप। इस ऑसिलेटर के फीडबैक में, इस ऑसिलेटर के, इस ऑसिलेटर के फीडबैक में क्या क्या है, इस ऑसिलेटर के फीडबैक में, ठीक है, एक ब्रांच में, एक ब्रांच में दो फिक्स वैल्यू के कैपेसिटर, दो फिक्स वैल्यू के कैपेसिटर, दो फिक्स वैल्यू के कैपेसिटर के दो फिक्स वैल्यू के क्या लगे हुए थे, कैपेसिटर, ठीक है। चाहो तो ब्रैकेट में लिख भी लीजिए C one comma C two कि दो कैसे थे आपके फिक्स वैल्यू के कैपेसिटर थे। और ठीक है, यहाँ से क्या कहा आपका कि दो फिक्स वैल्यू के कैपेसिटर लगे हुए थे। और क्या स्टूडेंट आपका, और दूसरी ब्रांच में, ठीक है, यहीं से अगर मैं आगे बात लिखता हूं, और दूसरी ब्रांच में, ठीक है, क्या लगा होता आपका, एक वेरिएबल कैपेसिटर। वेरिएबल मतलब परिवर्तनशील जिसे कहते हैं, फिक्स नहीं है, वेरिएबल कैपेसिटर हुआ, ठीक है, एक इंडक्टर व एक प्रेरक व एक प्रेरक सीरीज में जुड़े हैं, सीरीज में जुड़े होते हैं, सीरीज में जुड़े होते हैं। तो आप देख रहे होंगे ये कैपेसिटर C3 ही यहाँ पर एक्स्ट्रा है, जुड़े होते हैं। और ये दोनों ब्रांचेस, ये जो दो ब्रांचेस हैं और ये दोनों ब्रांच, ठीक है, कि ये जो दोनों शाखाएँ हैं, ये दोनों ब्रांच आपस में, ठीक है, कि ये जो दोनों ना, ये जो दोनों के दोनों ब्रांचेस होती हैं, ये दोनों ब्रांच आपस में समांतर क्रम में, ये दोनों ब्रांच आपस में समांतर क्रम में, पैरेलल में, समांतर क्रम में जुड़ी होती हैं। ठीक है, ये दोनों ब्रांच आपस में समांतर क्रम में जुड़ी होती हैं। ठीक है, तो अब इस बात को ध्यान से देखें, मैंने क्या कहा यहाँ से कि हमने कहा भी आपसे कि यहाँ पर जो चेंज आया है वो इस तीसरी ब्रांच का ही चेंज है, और वो चेंज क्या है, ये तीसरे कैपेसिटर का ही चेंज है। चेंज क्या था आपका कि एक ऐसा कैपेसिटर, भाई अभी तक क्या हो रहा था कि ये फिक्स, ये फिक्स, ये फिक्स, तो हमने फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन देखा one upon two pi L into C, तो इसका मतलब फ्रीक्वेंसी भी फिक्स आएगी। भाई एल फिक्स है, सी फिक्स है, सी टू फिक्स है, टू पाई फिक्स है, सब कांस्टेंट हैं, तो इसका मतलब एक फ्रीक्वेंसी आएगी। अब सिर्फ आप बदलने के लिए आपको सीधे एलिमेंट बदलने पड़ेंगे, तो वो चीज ना करनी पड़ी तो हमने क्या किया, एक वेरिएबल कैपेसिटर, एक परिवर्तनशील कैपेसिटर जिसे हम बार-बार परिवर्तित कर सकते हैं। कहने का मतलब कि अब हमें पूरे सर्किट में ये वैल्यू चेंज नहीं या ये रजिस्टर रिप्लेस नहीं करने हैं, हमें सीधे इसका मान चेंज करना है और उसका मान चेंज करते ही हमारी फ्रीक्वेंसी भी ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगी। ठीक है, इतना यहाँ पर बात कई बार पूछता भी है कि लगाए गए नए कैपेसिटर का मान कैसा होता है। ठीक है, तो इसके लिए भी आप याद रखिएगा कि C3 क्या है आपका नया कैपेसिटर था, ये हमेशा पुराने जो आपके C1 और C2 capacitor थे उनके मान से बहुत कम मान इसका होता है। ठीक है, C3 का जो वैल्यू होगा वो आपके पुराने दोनों कैपेसिटर से बहुत कम होता है। ये बात को विशेष रूप से ध्यान रखें कि इसका जो न्यूमेरिकल वैल्यू होगा वो कैसा होगा, आपका कम होगा। सही है इतना? ठीक है, तो ये आपका क्लैप ऑसिलेटर का बेसिक इंट्रोडक्शन, बेसिक थ्योरी आपकी। तो इसे फटाफट से लिख लें। ठीक है, बाकी सभी स्टूडेंट कोशिश करें कि आप लोग स्क्रीनशॉट ले लें इसका। ठीक है, जैसे मैंने पहले भी कहा कि कम से कम टाइम में, क्योंकि अब आपके एग्जाम की डेट लगभग लगभग आने वाली है। ठीक है, जो एक्सपेक्टेड है उसके नियर नियर हम लोग पहुँच चुके हैं। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को रिकॉल करने की ज़रूरत है, ये सारी चीज़ें आप लोगों को अच्छे से याद रखने की ज़रूरत है।
ठीक है, चलिए तो अब मैं बात करता हूँ स्टूडेंट, ये तो बेसिक बात हुई इसके सर्किट के बारे में, बेसिक से बातें जो अभी तक हमारी चली वो इसके सर्किट डायग्राम के लिए थी। अगली बात आती है ऑसिलेशन की फ्रीक्वेंसी। ठीक है, तो यहाँ से हमने लिखा फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन कहिए या फिर आप कह सकते हैं ऑसिलेशन की फ्रीक्वेंसी। ठीक है, क्या कहा आपका, ऑसिलेशन की फ्रीक्वेंसी। ठीक है, फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन जिसे हम कहते हैं, ठीक, ऑसिलेशन की फ्रीक्वेंसी या फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन। ठीक, ऑसिलेशन की फ्रीक्वेंसी की अगर मैं बात करता हूं तो जो फॉर्मूला यहां पर बनता है वो कुछ इस तरह से बनता है स्टूडेंट, ध्यान से देखिएगा कि फ्रीक्वेंसी एफ और oscillation naught is equals to one upon two pi, आना तो वही है रेजोनेंस वाला ही फॉर्मूला, बस याद ही रखें कि कैपेसिटर यहाँ पर सी थ्री आएगा। ठीक है, यहाँ पर कौन सा कैपेसिटर आता आपका, कैपेसिटर सी थ्री। ठीक है, इस बात का बस ध्यान रखना है, बाकी फॉर्मूला वही कॉमन जो हमारा रेजोनेंस वाला होता है। ठीक, तो ये तो आगे स्टूडेंट आपका फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन। अगली बात आती है कि किस रेंज की फ्रीक्वेंसी जनरेट होती है। ठीक है, तो यहाँ से मैं लिखता भी हूँ फ्रीक्वेंसी की रेंज कहिए या फिर आवृत्ति रेंज कहिए, आवृत्ति की रेंज कि किस फ्रीक्वेंसी का सिग्नल जनरेट होता है। सबसे अच्छी बात है जो हार्टली के लिए थी वही कॉलपिट के लिए थी, और सबसे अच्छी बात कि वही आपको यहाँ क्लैप के लिए भी याद रखनी है। कितनी थी आपकी, 10 किलो हर्ट्ज से लेकर 10 किलो हर्ट्ज से लेकर 100 मेगा हर्ट्ज तक। ठीक है, 10 किलो हर्ट्ज से लेकर आपकी कहाँ तक थी, 100 मेगा हर्ट्ज तक हमारी फ्रीक्वेंसी रेंज होती है। ठीक है, ये 100 मेगा हर्ट्ज तक का सिग्नल यहाँ जनरेट होता है। ठीक है, इतना ठीक है। चलिए अब यहीं से आगे प्रोसीड करता हूँ। अगली और लास्ट बात आप लोग जानते हैं जो हम लोग हर ऑसिलेटर के लिए लिख रहे हैं, वो है आपका अनुप्रयोग इसके। ठीक है, एप्लीकेशन जिसे हम कहते हैं। तो यहाँ से लिखिएगा अनुप्रयोग या फिर इसके एप्लीकेशन। ठीक है, क्लैप ऑसिलेटर के अनुप्रयोग या क्लैप ऑसिलेटर के अनुप्रयोग या एप्लीकेशन आप कह सकते हैं। सबसे पहला आता आपका उच्च आवृत्ति। ठीक है, हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर है तो सबसे पहले तो कॉमन बात रहेगी कि उच्च आवृत्ति सिग्नल को जनरेट करने में, उच्च आवृत्ति सिग्नल को जनरेट करने में, उच्च आवृत्ति सिग्नल को जनरेट करने में, ठीक है, हाई फ्रीक्वेंसी के सिग्नल को जनरेट करने में, ठीक है, उच्च आवृत्ति सिग्नल को जनरेट करने में। दूसरी बात आती है आपकी, ये तो हाई फ्रीक्वेंसी के लिए था, दूसरी बात आती है आपकी उच्च आवृत्ति में भी कौन सी, हमने क्या कहा, ये वेरिएबल है, वेरिएबल मतलब परिवर्तनशील है, हम बार बार चेंज कर सकते हैं। तो इसका मतलब चेंज करके हमें जो फ्रीक्वेंसी चाहिए है हम उसे जनरेट करवा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ लिख सकते हैं आप लोग डिजायर्ड फ्रीक्वेंसी को, ठीक है, डिजायर्ड या जिसे हम क्या कहते हैं, वांछित कहते हैं, ठीक है। तो डिजायर्ड या फिर वांछित आवृत्ति को, डिजायर्ड फ्रीक्वेंसी या वांछित आवृत्ति को जनरेट करने में, जनरेट करने में, ठीक है, डिजायर्ड फ्रीक्वेंसी को जनरेट करने में भी इसका प्रयोग होता है, ठीक है, किसी भी डिजायर्ड रेंज की फ्रीक्वेंसी को जनरेट करने में भी इसका यूज होता है, ठीक है। कम्युनिकेशन सिस्टम में, संचार प्रणाली में भी इसका प्रयोग होता है, ठीक है। तो क्या कहा आपका, कम्युनिकेशन सिस्टम, संचार प्रणाली में भी इसका प्रयोग होता है, ठीक है। तो क्या कहा आपका, कम्युनिकेशन सिस्टम या फिर संचार प्रणाली में भी इसका प्रयोग होता है, ठीक है। चलिए फटाफट से नोट डाउन कर लें। तो ये एक और हमारा हाई फ्रीक्वेंसी का ऑसिलेटर कंप्लीट हो गया, जिसे हम लोग कहते भी हैं, यहाँ से अगर मैं इसका नाम भी कहूँ तो ये क्या हो गया स्टूडेंट आपका, क्लैफ ऑसिलेटर हो गया। कौन सा ऑसिलेटर है स्टूडेंट आपका, क्लैफ ऑसिलेटर। क्लियर है इतना? एक एक चीज को ध्यान से लिखते हुए नोट डाउन करते हुए चलें, इंपॉर्टेंट हैं चीजें आपके टीजी2 के आईटीआई के एग्जाम में आती हैं, ठीक है। कमेंट्स पर ध्यान नहीं दे रहा हूं, वो हम लोग डायरेक्टली लास्ट में जब सारी चीजें हो जाएंगी तब आपके डाउट्स को सुनेंगे। वैसे आप स्क्रीन पर ध्यान से देखते रहें तो डाउट आएगा नहीं। अब मैं बात करता हूं स्टूडेंट आपके लास्ट और सबसे महत्वपूर्ण ऑसिलेटर की। जो हमारा चौथा ऑसिलेटर है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट और सबसे ज़्यादा प्रयोग होने वाला ऑसिलेटर है, ठीक है। ये है स्टूडेंट हमारा क्रिस्टल ऑसिलेटर, ठीक है। कौन सा ऑसिलेटर है? Crystal oscillator. सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस भी हमें यहीं से पूछता है, क्रिस्टल ऑसिलेटर, ठीक है। तो अगला और सबसे महत्वपूर्ण ऑसिलेटर की अगर मैं बात भी करता हूं, क्रिस्टल ऑसिलेटर, सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चंस हमें इसी ऑसिलेटर से पूछते हैं, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑसिलेटर भी यही है, मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑसिलेटर आपका, ठीक है, जहां से मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में भी रहते हैं, ठीक है, तो बहुत सारे क्वेश्चंस को आपके यहाँ से पूछता भी है, तो इस बात को विशेष रूप से ध्यान भी आप लोग रखें। तो इसलिए ध्यान से आप समझते हुए चलिएगा कि क्या-क्या कह रहा हूँ और कैसे कह रहा हूँ। ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन स्टूडेंट आपका इसके नाम से ही जब भी आपको पूछता है, ठीक है, तो सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाने वाला ऑसिलेटर। ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन तो यही याद रखना है, the oscillator that used most widely, कि जिसका सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है वो कौन सा आपका क्रिस्टल ऑसिलेटर ही है। तो सबसे ज़्यादा प्रयोग, सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाने वाला, सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाने वाला ऑसिलेटर है। ठीक है, ये क्या स्टूडेंट आपका सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाने वाला ऑसिलेटर है। ठीक है, ये एक ऐसा ऑसिलेटर है जिसे सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। ठीक है, सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाने वाला ऑसिलेटर है। अब दिमाग में बात आती है कि ऐसी क्या खासियत है इसमें, ये ऐसी कौन सी बात थी कि इसे सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो अब आप लिख भी सकते हैं कि ऐसी कौन सी खास बात थी कि इस ऑसिलेटर का आउटपुट, ठीक है, वो खास बात क्या है, अब मैं लिख रहा हूं, इस ऑसिलेटर का आउटपुट या निर्गत जिसे हम कहते हैं, इस ऑसिलेटर का आउटपुट बाकी सभी ऑसिलेटर, आउटपुट बाकी सभी ऑसिलेटर की तुलना में, बाकी सभी ऑसिलेटर की तुलना में, ठीक है, तो क्या कहा आपका, बाकी सभी ऑसिलेटर की तुलना में, बाकी सभी ऑसिलेटर की तुलना में, ठीक है, तो क्या कहा, इस ऑसिलेटर का आउटपुट बाकी सभी ऑसिलेटर की तुलना में सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है। ठीक है, सबसे ज़्यादा स्टेबल, ठीक है, या आप कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा क्या होता है, स्थिर होता है, सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है। कि बाकी जितने भी आपके, चाहे वो लो फ्रीक्वेंसी के थे, हाई फ्रीक्वेंसी के थे, इन सब में अगर मैं कंपैरिजन करता हूं, इन सब में अगर मैं तुलना करता हूं, तो इस ऑसिलेटर का आउटपुट जो होता है आपका सबसे ज़्यादा होता है, सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है। ठीक है, इतना ठीक है। अब सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है तो अब फिर से बात आती है कि सर ये बात तो समझ आई कि सबसे ज़्यादा इसे यूज इसलिए करते हैं क्योंकि इसका आउटपुट सबसे स्टेबल होता है। वो क्यों स्टेबल होता है, तो वो भी आप लिख सकते हैं क्योंकि, क्योंकि उस बात का भी कारण है, इस ऑसिलेटर का, क्योंकि इस ऑसिलेटर का, ठीक है, क्योंकि इस ऑसिलेटर का क्वालिटी फैक्टर, इस ऑसिलेटर का क्वालिटी फैक्टर, ठीक है, कि इस ऑसिलेटर का जो क्वालिटी फैक्टर क्यू फैक्टर होता है सबसे ज्यादा होता है, सर्वाधिक होता है, और क्वालिटी फैक्टर, ठीक है, सर्वाधिक होता है, ठीक है, या हाई होता है, ये भी आप कह सकते हैं। क्वालिटी फैक्टर हाई होता है तो स्टेबल आउटपुट आता है, स्टेबल आउटपुट आता है तो इसलिए इसे सबसे ज्यादा प्रयोग करते हैं। ठीक, सबसे पहले तो इंपॉर्टेंट फेज के क्वेश्चन ये तैयार हो गए। अगला अगर मैं बात यहीं से कहता हूं स्टूडेंट के अगले क्वेश्चन की तरफ अगर मैं बढ़ता हूं तो अगला और एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन आता है इसके कार्य सिद्धांत के आधार पर। ठीक है, तो ये भी बात याद रखिएगा स्टूडेंट, अगला जो मैं क्वेश्चन लिख रहा हूं कि इस ऑसिलेटर का, इस ऑसिलेटर का, इस ऑसिलेटर का जो प्रिंसिपल होता है या वर्किंग प्रिंसिपल होता है का कार्य सिद्धांत, ठीक है, वर्किंग प्रिंसिपल जो इस ऑसिलेटर का होता है उसकी अगर मैं बात करूं तो क्या होता है स्टूडेंट, कार्य सिद्धांत या इस ऑसिलेटर का कार्य सिद्धांत पीजो इलेक्ट्रिक, पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, ठीक है, पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पर आधारित होता है। ठीक है, पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पर आधारित होता है। पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहने का मतलब क्या होता है वो बात अब मैं समझाता हूं आपको। सबसे पहले बात हमने क्या कही कि इस ऑसिलेटर का जो वर्किंग प्रिंसिपल होता है वो किस पर बेस्ड होता है स्टूडेंट आपका, ये बेस्ड होता है आपके पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट पर। अब पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का मतलब क्या है वो देखते हैं। तो हमने यहां से क्या कहा कि पीजो इलेक्ट्रिक, ठीक है, हमने क्या कहा, पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में, ठीक है, क्या होता है इसमें अब ये देखिएगा, पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट में, ठीक है, होता क्या है अब ये देखें, इसमें होता है आपका कि जब, जब किसी भी, ठीक है, जब किसी भी मेटल या फिर कंडक्टर पर स्ट्रेस या फोर्स के द्वारा, तनाव या बल के द्वारा वहां पर पोटेंशियल डेवलप किया जा रहा है, जब किसी भी पदार्थ में, ठीक है, जब किसी भी तत्व में, जब किसी भी मटेरियल में, जब किसी भी पदार्थ में, ठीक है, यांत्रिक बल या मैकेनिकल फोर्स जिसे हम कहते हैं, ठीक है, यांत्रिक बल या स्ट्रेस, ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं, तनाव, यांत्रिक बल या तनाव लगाने से, लगाने से वहां पर वहाँ पर पोटेंशियल, तो कहने का मतलब वहाँ पर विभव उत्पन्न हो, उत्पन्न, वहाँ पर विभव उत्पन्न हो, तो इस प्रभाव को, तो इस प्रभाव को, ठीक है, तो इस प्रभाव को पीजो इलेक्ट्रिक प्रभाव कहते हैं। तो इस प्रभाव को पीजो इलेक्ट्रिक, तो इस प्रभाव को पीजो इलेक्ट्रिक प्रभाव कहते हैं। ठीक है, अगर नहीं समझ आया हो तो अभी समझिएगा, प्रभाव कहते हैं। ठीक है, कहने का मतलब क्या है स्टूडेंट आपका, यहाँ अगर मैं देखता भी हूँ, ठीक है, कि जब किसी भी मटेरियल में मैकेनिकल फोर्स या फिर स्ट्रेस लगाया जाता है, ठीक है, मैकेनिकल फोर्स और स्ट्रेस कहने का मतलब आप लोगों का कि यांत्रिक बल या यांत्रिक तनाव लगाया जाता है और वहाँ पर आपका पोटेंशियल डेवलप होने लगे, ठीक है, वहाँ पर विभव उत्पन्न होने लगे, तो फिर ये क्या कहलाता है स्टूडेंट आप लोगों का, पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट या पीजो इलेक्ट्रिक प्रभाव कहलाता है। ओवरऑल अगर मैं इस बात को कहूँ कि पीजो इलेक्ट्रिक प्रभाव की अगर मैं बात करता हूँ, ठीक है, तो ये कुल मिलाकर यहाँ पर क्या हो रहा है स्टूडेंट आपका, यांत्रिक ऊर्जा का, मैकेनिकल ऊर्जा का चेंज हुआ है किसमें, इलेक्ट्रिकल ऊर्जा में। तो यांत्रिक ऊर्जा का वैद्युत ऊर्जा में रूपांतरण, सिंपल शब्दों में कहें अगर, यांत्रिक ऊर्जा का वैद्युत ऊर्जा में रूपांतरण, ये क्या आपका यांत्रिक ऊर्जा का वैद्युत ऊर्जा में रूपांतरण। अरे बात समझ आई, रू, ठीक है, ये क्या आपका यांत्रिक ऊर्जा का वैद्युत ऊर्जा में रूपांतरण, सही है इतना, ठीक है, कि ये कुल मिलाकर के अगर मैं इसे सिंपल शब्दों में समझूं या सिंपल शब्दों में कहूं तो मैं ये कह सकता हूं कि किसी भी मैकेनिकल एनर्जी का चेंज किसमें आपका, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, यही हमारा क्या होता है, पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होता है कि मैकेनिकल एनर्जी को चेंज करना किसमें, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। ठीक है इतना, चलिए तो इसे लिख लें फटाफट से।
सही है। चलिए, तो इतना लिख लिया होगा। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट हम लोग, अब अगली बात पर करते हैं या अगली बात को देखते हैं, ठीक है। तो ये तो क्या था स्टूडेंट आपका पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट देखा। अब अगला क्वेश्चन पूछता आप लोगों से कई बार एग्जाम में कि पीजो इलेक्ट्रिक सिद्धांत पर कार्य करने वाली डिवाइसेस में या पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के आधार पर सबसे उत्तम उदाहरण या सबसे उत्तम डिवाइस, ठीक है। तो पीजो इलेक्ट्रिक, यहां से मैं लिखता भी हूं piezo electric, piezo electric devices का, पीजो इलेक्ट्रिक डिवाइसेस का, पीजो इलेक्ट्रिक डिवाइसेस का या पीजो इलेक्ट्रिक मटेरियल कह लीजिए, ठीक है। यहां से आप ऐसे भी कह सकते हैं कि पीजो इलेक्ट्रिक मटेरियल तत्व का, पीजो इलेक्ट्रिक तत्व का सर्वोत्तम उदाहरण, सबसे अच्छा जो एग्जाम्पल होता है, सर्वोत्तम उदाहरण, ठीक है, सबसे बेस्ट जो एग्जाम्पल होता है स्टूडेंट आपका वो कौन होता है, ये होता है स्टूडेंट आप लोगों का सर्वोत्तम उदाहरण, ठीक है। कौन होता है, इस बात को अगर हम लिखते हुए तो ये होता है आपका क्वार्ट्ज मटेरियल, ठीक है। ये क्या होता है आपका क्वार्ट्ज मटेरियल होता है या क्वार्ट्ज पदार्थ होता है। इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल होता है जो आपने घड़ियों में भी यूज होता है, वॉचेस में भी यूज होता है। आप जिसे क्वार्ट्ज कंपनी समझते हैं वो क्या आपका रियल में एक मटेरियल होता है स्टूडेंट आपका, ठीक है, इतना। तो यहीं से अब अगर मैं कहूं तो अब मैं ओवरऑल कह सकता हूं कि अगर मैं इस बात को अब लिखूं भी कि क्रिस्टल ऑसिलेटर जो होता है, ठीक है, अब मैं कुछ बातों को ऐसे लिख सकता हूं, क्रिस्टल ऑसिलेटर, ठीक है, क्रिस्टल ऑसिलेटर का फीडबैक सर्किट, क्रिस्टल ऑसिलेटर का फीडबैक सर्किट, ठीक है, क्रिस्टल ऑसिलेटर का फीडबैक सर्किट, मैं ऐसे कह सकता हूं कि क्रिस्टल ऑसिलेटर का फीडबैक सर्किट क्वार्ट्ज मटेरियल से बना होता है, क्वार्ट्ज, क्वार्ट्ज मटेरियल से बना होता है, क्वार्ट्ज मटेरियल से बना होता है, बना होता है, ठीक है। और बाकी आगे चाहें तो ये भी लिख सकते हैं, इसीलिए ये क्या करता है आपका सबसे ज़्यादा स्टेबल आउटपुट फ्रीक्वेंसी को जनरेट करता है, ठीक है, इसीलिए ये क्या करता है आपका सबसे ज़्यादा स्टेबल आउटपुट फ्रीक्वेंसी को भी जनरेट करता है। अब इसके कुछ बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में हम लोग चलते हैं स्टूडेंट, इसके डायग्राम के बारे में चलते हैं, जिसमें सबसे पहले अगर मैं बात कहूँ, ठीक है, कि जो आपका क्वार्ट्ज मटेरियल होता है वो दिखता कैसे या उसे हम सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन कैसे देते हैं, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं कहूँ भी तो इसे हम कुछ इस प्रकार से अगर मैं लेकर भी चलूँ, ठीक है, तो कुछ ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं स्टूडेंट हम लोग। अगर हम क्वार्ट्ज मटेरियल की बात करें, देखिएगा ये आपकी एक मेटल रॉड या मेटलिक बार और ये दूसरा आपका बीच में एक लेयर, ठीक है, और ये आपका एक और मेटल बार। तो अब ये देखिएगा यहाँ से अगर मैं लेकर भी चलता हूँ तो ये ऐसे, ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं स्टूडेंट। यहाँ पर अगर मैं जनरल बात भी करता हूँ, ठीक है, ये देखिएगा स्टूडेंट, इस तरह से अगर हम लेकर चलते हैं तो हमने क्या कहा स्टूडेंट आपका कि अगर हम अपर भी देखें, ठीक है, तो यहाँ से मैं लिख भी सकता हूँ इस बात को। अगर आप देखेंगे भी कि ये, ये अगर मैं बात भी करता हूँ, एक मिनट, हाँ, ये अगर हम लेकर चल रहे हैं ये वाली या फिर ये वाली अगर हम बात भी करें तो ये क्या स्टूडेंट आपके दो मेटेलिक इलेक्ट्रोड हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप कह भी सकते हैं कि चाहे वो ये हो या चाहे ये हो, दोनों के स्टूडेंट आप लोगों के, इन दोनों को आप लिख भी सकते हैं कि ये हमारे क्या हैं, दो हमारे, चाहे तो आप पूरा लिख सकते हैं इस बात को, ठीक है, कि ये हमारे क्या हैं, दो टू मेटेलिक इलेक्ट्रोड, ठीक है, ये क्या है आपके दो मेटेलिक इलेक्ट्रोड हैं, टू मेटेलिक इलेक्ट्रोड, ठीक है। तो ये आपके क्या हैं, दो मेटेलिक इलेक्ट्रोड हैं। वहीं अगर मैं बात करता हूँ स्टूडेंट, यहाँ से अगर आप लोग देखते भी हैं कि अगर मैं इसी बात को यहाँ से ये लेकर चलूँ, ये जो बीच वाला ये पार्ट आपको दिख रहा है, ठीक है, इस तरह से यहाँ जहाँ मैं लाइनिंग भी कर रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा, इस वाले पार्ट की बात करता हूँ, ये देखें ये, ठीक है, ये जो बीच वाला पार्ट है स्टूडेंट आपका, यहाँ पर अगर हम लोग देखें भी, ये देखिए, ये यहाँ से आपको अब दिख भी रहा होगा कि ये जो पार्ट है स्टूडेंट आप लोगों का, ये क्या है, एक तरीके से अगर हम लेकर चलें तो ये हमारे क्वार्ट्ज मटेरियल को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो अब अगर मैं इसको लिखूं तो ये क्या स्टूडेंट आपका, ये आपका सिंबल ऑफ क्वार्ट्ज मटेरियल, ठीक है, ये क्या आपका symbol of quartz, symbol of quartz material, ठीक है, या आप कह सकते हैं कि सिंबल ऑफ, ये आपका पूरा का पूरा क्या आपका क्रिस्टल बन जाता है क्वार्ट्ज से, ठीक है। तो this is symbol of crystal, ठीक है, कि जो क्रिस्टल बना है उसका क्या है, ये यहाँ से आपका सिंबल है। ठीक है, तो ये आ गया आपका सिंबल आ गया। फिर इसी तरह से अगर मैं बात करता हूँ, यहीं से अगर हम आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, तो ध्यान से देखिएगा। दूसरी बात क्या आती है कि अगर मैं इंटरनल आर्किटेक्चर की अब बात करता हूँ, यहीं से अगर मैं इंटरनल आर्किटेक्चर को देखता हूँ तो इंटरनल आर्किटेक्चर कुछ ऐसे दिखता है कि ये अगर मैं लेकर भी चलूँ, ये ये जो हमारा इसका, ये जो हमारा क्रिस्टल है, इसके क्रिस्टल के इंटरनल आर्किटेक्चर को अगर मैं देखूँ तो मैंने क्या कहा कि सबसे पहले यहाँ पर आपकी दो ब्रांचेज होती हैं कुछ इस तरह से, और कैसे होती हैं अब ये देखेगा कि ये हमारा, अगर मैं लेकर भी चलूँ, ये अगर मैं कहता भी हूँ कि ये देखिएगा, एक हमारा ये आ गया आपका रजिस्टर, ये आ गया हमारा एक कैपेसिटर और ये आ गया एक हमारा इंडक्टर। ठीक है, एक मिनट, हाँ ये देखिए यहाँ से अगर मैं बात भी करता हूँ, एक रजिस्टर लग गया हमारा, एक हमारा कैपेसिटर लग गया और एक हमारा इंडक्टर लग गया इस तरह से। ठीक, और पैरेलल में क्या लगता है स्टूडेंट आपका, यहाँ पैरेलल में एक डायरेक्टली हमारा कैपेसिटर लगा होता है, ये कुछ इस प्रकार का सर्किट होता है। ठीक है, तो ये हमने क्या कहा, ये आ गया आपका आर, ये आ गया आपका C1, ठीक है, ये आ गया आपका एल। या इसी बात को C1 को C1 ना लिखकर, ठीक है, मैक्सिमम एग्जामिनर और बुक्स जो यूज करते हैं वो आपके सीरीज कैपेसिटर और ये आपका पैरेलल कैपेसिटर। ठीक है, तो ये बात को आप इस तरह से भी नोटेट कर सकते हैं। यहाँ भी अगर मैं चाहूँ, इसे अगर मैं लिखना चाहूँ तो ये आपका कुछ इस तरह से क्या बन जाता है स्टूडेंट आपका, यहाँ से अगर आप देखेंगे भी, ठीक है, तो ये आपका क्या है, अगर मैं कहूँ भी ये हमारा इंटरनल स्ट्रक्चर है, आंतरिक परिपथ है इसका। ठीक है, तो ये आप चाहें भी तो आप लिख भी सकते हैं, ये क्या स्टूडेंट हमारा आंतरिक परिपथ है। ठीक है, इंटरनल सर्किट है, इंटरनल, ये आपका आंतरिक परिपथ। ठीक है, तो ये क्या स्टूडेंट आपका आंतरिक परिपथ इंटरनल सर्किट है। ठीक है, तो ये हो गया कुछ इस तरह से। अगर मैं बात भी करता हूँ, ये अगर मैं लेकर भी चलूँ, ठीक है, तो ये आ गया हमारा इंटरनल स्ट्रक्चर या फिर आंतरिक परिपथ। अब बात करते हैं ओवरऑल सर्किट डायग्राम की कि ओवरऑल सर्किट को अगर हम लोग लेकर चलें तो ये किस तरह से दिखता है। सबसे पहले बात आती है इंटरनल, अगर हम ओवरऑल स्ट्रक्चर की या ओवरऑल सर्किट की बात करते हैं, ठीक है, तो ये कैसे होता है, ये यहाँ से सबसे पहले हम लोग लेकर चलते हैं ट्रांजिस्टर को। तो ये आपका कॉमन एमीटर ट्रांजिस्टर, ठीक है, ये बन गया कॉमन एमीटर ट्रांजिस्टर, जिसमें बाइसिंग हमने कौन सा यूज़ किया है, वोल्टेज डिवाइडर बाइसिंग, जिसे हम प्रैक्टिकली सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं। ये एरो लग गया यहाँ से, ठीक है, ये बन गया यहाँ पर बेस, ये आ गया बेस रजिस्टर, ठीक है, ये आ गया आपका, एक मिनट, ठीक है, ये आ गया आपका कलेक्टर रजिस्टर, ठीक है, फिर इसी सीक्वेंस में अगर हम देखते हैं, ये आ गया आपका एमीटर का रजिस्टर, ये आ गया आपका रजिस्टर R1, ये आ गया आपका रजिस्टर R2। ठीक है, यहाँ से हमने ये क्या कहा कि ये सेंट्रली हमने ये ग्राउंड कर दिया। ठीक है, बॉटम टर्मिनल से ऊपर हमने क्या कहा, यहाँ हम लोगों को सप्लाई देनी होती है, तो ये आ गया आपका सप्लाई VCC। ठीक है, ध्यान से देखते रहे हर एक चीज़ को। ये तो अभी सिर्फ हमारा क्या बना है स्टूडेंट, आपका ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर बना है। ठीक है, ये जो सर्किट अभी सिर्फ आपका वो क्या है, ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर सर्किट है। ठीक है, अब बात करते हैं यहीं से अगर मैं लेकर चलूं इसके फीडबैक की। ठीक है कि फीडबैक पर हमने क्या कहा, फीडबैक पर लगना हमारा यहाँ से, एक काम कीजिएगा सीधे इसको क्रिस्टल को ही मैं डायरेक्टली उठाकर चल रहा हूँ जो हमारा डायरेक्टली लगना है। देखें, ठीक है, तो ये बात मैंने यहाँ से कही कि यहाँ फीडबैक पर हमें क्या लगाना है, क्रिस्टल को लगाना है। तो ये कुछ इस तरह से मैंने बना दिया। ठीक है, ये हमारा क्या लगना है, ये इसको अगर मैं लेकर भी चलता हूँ तो इसके लिए हमने सबसे पहले कहा ये ऐसे और ये, ये हमारा क्या हो रहा है, फीडबैक, वो आपका फीडबैक पर कनेक्शन बन रहा है। अब देखें फीडबैक के कनेक्शन की अगर मैं बात करता हूं तो ये आपका आउटपुट यहाँ से ये आ जाएगा कैपेसिटर। ठीक है, ये कैपेसिटर लग गया आपका, यहाँ से आउटपुट को हमने कनेक्ट किया इस क्रिस्टल पर। ठीक है, ये यहाँ कनेक्ट हो गया। फिर ऐसे ही यही चीज़ हमें कहाँ पहुँचानी है, इनपुट पर, तो ये यहाँ से लगकर ये कुछ इस तरह से यहाँ पर आ गया। ठीक है, तो ये हमने क्या कहा, ये आ गया आपका बेस बाइसिंग कैपेसिटर, ये आ गया आपका कपलिंग कैपेसिटर सीसी, यहाँ से हमारा था आउटपुट we out. ठीक है, तो ये पूरा सर्किट हमारा क्या बन गया स्टूडेंट, इसे अब अगर हम लोग देखते भी हैं तो ये जो ओवरऑल सर्किट आपका ये है हमारा क्रिस्टल ऑसिलेटर। ठीक है, इस सर्किट को ध्यान से देखिएगा, मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ कि this is the crystal oscillator. अब हमारा ओवरऑल सर्किट बना है। ठीक है, this is crystal oscillator. ठीक है, ये क्या आ गया आपका क्रिस्टल ऑसिलेटर आ गया। चीज़ों को ध्यान से देखें, सर्किट को बार-बार सिर्फ इसलिए बना रहा हूं ताकि आपको याद हो जाए। ठीक है, नहीं तो पिक्चर भी रख सकता हूं पर वो आपको याद नहीं होगा। बनाने से चीज़ें आपको याद होंगी, तो इसलिए साथ के साथ मेरे बनाते ज़रूर रहें चीज़ों को आप। ठीक है, देखने से या मेरे बनाने से आपको याद नहीं होगा।
चलिए इसे एक बार देख लीजिए फटाफट से, और अगर कोई डाउट कहीं लग रहा हो तो वो भी बात आप पूछ सकते हैं। ठीक है, इस पूरे चीज़ों को देख लें, कुछ बेसिक बातें पीजो इलेक्ट्रिक मटेरियल के बेसिस पर। ये पीजो इलेक्ट्रिक का सिंबल आ गया आपका, ये दो आपके मेटेलिक इलेक्ट्रोड होते हैं, वो आपका इंटरनल आंतरिक परिपथ आ गया और वो आपका पूरा क्रिस्टल ऑसिलेटर का सर्किट आ गया। ठीक है, इसे ध्यान से देखते हुए समझते हुए चलें। ठीक है, चलिए अब इसी से आगे अगर मैं बढ़ता हूँ, इसी से आगे अगर हम लोग देखते हैं, ये तो कहानी अभी तक जो हमने देखी वो इंट्रोडक्टरी पार्ट की देखी। ठीक है, अब आती है यहाँ हमने देखा कि जब हमने इसके इंटरनल सर्किट को देखा था कि एक कैपेसिटर सीरीज में और एक कैपेसिटर आपका कैसे है, पैरेलल में है, तो इसका मतलब रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी जो निकलेगी वो दो प्रकार से निकलेगी, एक बार सीरीज के लिए और एक बार आपके पैरेलल के लिए। ठीक है, तो यहीं से अगर मैं कहता भी हूँ तो सबसे पहले बात आती है आपकी सीरीज रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी की। ठीक है, ये ध्यान से देखिएगा, सीरीज रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी। ठीक है, सीरीज रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी सबसे पहली जो बात निकल कर आती है जो हम लोग देख रहे हैं वो है हमारी सीरीज रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी। तो सीरीज रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी को अब अगर मैं यहाँ से देखता भी हूँ कि सीरीज रेजोनेंस के केस में जो हमारा फ्रीक्वेंसी निकल कर आएगा या फ्रीक्वेंसी जनरेट होकर जो आएगी या फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशंस आप कह सकते हैं, वो बनेगा फॉर्मूला आपका simple one upon two into pi into under root of L into C of S. ठीक है, सी एस कहने का सिंपल सा मतलब आप लोगों का कि ये क्या आपका सीरीज कैपेसिटेंस की बात कर रहा है। ठीक है, सी एस कौन सा कैपेसिटेंस है आपका, जो सीरीज में लगा हुआ कैपेसिटर है उसकी बात हो रही है। ठीक है, तो ऐसे ही ये हमने अभी क्या देखा, सबसे पहले बात हमने सीरीज रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी की देखी कि अगर हमें क्वेश्चन सीरीज रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी का है तो फिर हम ऐसे कुछ करेंगे। अब बात आती है कि यहीं से अगर मैं लेकर चलूं, ठीक है, ये तो सीरीज के केस में था, ये सीरीज कैपेसिटर के लिए था। अब बात आती है पैरेलल रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी की। ठीक है, तो नेक्स्ट देखिएगा पैरेलल रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी। ठीक है, अगली जो बात बनती है वो है आपकी पैरेलल रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी की। ठीक है, तो यहाँ से ध्यान से देखिएगा पैरेलल रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी। ठीक है, parallel resonance frequency. Parallel resonance frequency की अब अगर मैं बात करता हूँ तो पैरेलल के केस में जो फॉर्मूला लिखा जाता है, हम डेरिवेशन की तरफ नहीं जा रहे हैं क्योंकि वो हमारे मतलब के भी नहीं है, वो एग्जाम में नहीं आने हैं। टू पाई इंटू, ठीक है, कुछ भी चेंज नहीं, बस ये एल इंटू और अब जो सी आएगा वो इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस आएगा।
ठीक है, जो सी एस और सी पी के रिस्पेक्टिवली इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस बनेगा वो यहाँ पर लिखा जाएगा। और कैसे लिखा जाएगा, अब अगर आप कहेंगे भी कि सर इक्विवेलेंट कैपेसिटर हम कैसे लिखें, ठीक है, तो यहाँ सिंपल सी बात याद रखनी है कि वेयर अगर मैं बात भी करता हूँ इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस की, तो that is C one into C two और divided by C one plus C two, ठीक है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, इस तरह से इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस भी निकल जाएगा। वो भी कोई बहुत बड़ा टास्क नहीं है इसका मतलब हमारे लिए, उसे भी हम आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। अब <clears throat> कहीं ना कहीं बात आती है कि सर इन में से अब अगर हम बात करें, ये तो अभी हमने जनरलाइज बात की कि सीरीज रेजोनेंस में कितना फ्रीक्वेंसी आएगा, पैरेलल में कितना आएगा। अब बात आती है स्टूडेंट आपकी कि फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशंस हमें कितना लेना है, ठीक है। तो यहाँ अगला हेडिंग मैं लिखता हूँ फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन, ठीक है, कि किस फ्रीक्वेंसी या कैसे कैलकुलेट करूँगा मैं कि कितनी वैल्यू का सिग्नल या कितनी फ्रीक्वेंसी का, कितनी आवृत्ति का सिग्नल जनरेट हुआ है, ठीक है। तो फिर बात आती है फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशंस। भाई सभी स्टूडेंट वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें, ठीक है, लाइक और शेयर ज़रूर करें। चलिए ठीक है, ये बन गया फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशंस, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशंस की अगर मैं बात करता हूं तो सबसे पहले इसमें मैं एक इंपॉर्टेंट बात को लिख रहा हूं। वो इंपॉर्टेंट बात है स्टूडेंट हमारा कि जो हमारा सीरीज का कैपेसिटेंस होता है that is very very less than that of parallel capacitance, ठीक है। सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट बात से मैं स्टार्ट कर रहा हूं कि ये जो सीरीज का कैपेसिटेंस होता है पैरेलल के कैपेसिटेंस से बहुत कम होता है। हमें पता है कैपेसिटेंस जितना कम होगा उतनी ज़्यादा हमारी फ्रिक्वेंसी आएगी, ठीक है। तो इसीलिए जब हम अब बात करते हैं फ्रिक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन की, तो हम यहीं से आगे जब लिखते हैं कि frequency of oscillation F naught is equals to one upon two pi, ठीक है, और into under root of L into, और कैपेसिटेंस लेते हैं हम कौन सा, सीरीज वाला, तो एल इंटू सी एस, ठीक है, ये कुछ इस तरह से हमारा फॉर्मूला बन जाता है, ठीक है। तो ये आ गया हमारा फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन, ठीक है। अगली बात आती है कि किस रेंज का फ्रीक्वेंसी जनरेट होगा, तो यहीं अगर मैं लिखता भी हूँ, अगली बात हमारी निकल कर आती है फ्रीक्वेंसी रेंज की, ठीक है। अगली बात को अगर मैं देखूं तो यहाँ से क्या कहा, फ्रीक्वेंसी रेंज, ठीक है। फ्रीक्वेंसी रेंज को अगर मैं लिखता हूँ, ठीक, तो फ्रीक्वेंसी रेंज यहाँ पर कितना होता है, इसे अगर हम लोग देखें भी फ्रीक्वेंसी रेंज जो आपका निकल कर आता है ये आपका, ठीक है, सबसे पहले हमने कहा था कि फिक्स फ्रीक्वेंसी आती है हमारी, ठीक है। यहाँ अगर मैं बात करता हूँ कि कितना फ्रीक्वेंसी जनरेट होता है हमारा, फिक्स फ्रीक्वेंसी जनरेट होता है, ठीक। अब ये फिक्स फ्रीक्वेंसी जो जनरेट होता है, ये जो फिक्स फ्रीक्वेंसी जनरेट होकर आता है, ये किस रेंज में होता है? ये रेंज होती है हमारी लगभग वही जो अब तक आपकी बाकी के थी, 10 किलो हर्ट्ज से लेकर आपके 100 मेगा हर्ट्ज तक, ठीक है। ये कहाँ से कहाँ तक होती है आपकी, 10 किलो हर्ट्ज से लेकर आपके 100 मेगा हर्ट्ज तक के फ्रीक्वेंसी को ये ऑसिलेटर आपका जनरेट करा सकता है, ठीक है। चलिए इसे फटाफट से नोट डाउन कर लें, फिर आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ तक अगर मैं बात करता हूँ, अभी तक जो हम लोग बेसिक बात देखें वो आपके जनरलाइज फॉर्मूले निकल गए, बेसिक से बातें निकल कर आ गई, ठीक। अब बात करते हैं लास्ट आता आपका, यहाँ हमारा फॉर्मूला भी निकल गया इसके लिए कि हमारी फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन, या अगर मैं कहूँ कि कितने फ्रीक्वेंसी का आपका सिग्नल जनरेट होता है वो भी कैलकुलेट हो गया, ठीक है। अब इसी तरह से अगर हम आगे बढ़ते हैं, इसी बात को आगे प्रोसीड करते हैं, लास्ट बचता है इसके लिए एप्लीकेशन कि क्रिस्टल ऑसिलेटर का प्रयोग कहाँ कहाँ पर होता है, ठीक है। तो क्रिस्टल ऑसिलेटर के अनुप्रयोग को देखते हैं। देखें फटाफट से टॉपिक लिखिएगा, यूजेस ऑफ क्रिस्टल ऑसिलेटर, या हम कह सकते हैं अनुप्रयोग, ठीक है, कि कहाँ यूज करते हैं हम लोग क्रिस्टल ऑसिलेटर को, कहाँ पर इसका यूज होता है, ठीक। सबसे पहले अगर मैं यूज की बात करता हूँ, सबसे पहले अगर मैं इसके अनुप्रयोग को देखता हूँ तो पहली बात तो यही निकल कर आती है कि हाई फ्रीक्वेंसी का ऑसिलेटर है, तो इसका मतलब उच्च आवृत्ति को, और कैसे उच्च आवृत्ति को, उच्च आवृत्ति के या स्थिर उच्च आवृत्ति के सिग्नल को जनरेट करता है, ठीक है, स्टेबल हाई फ्रीक्वेंसी को जनरेट करता है। तो स्थिर उच्च आवृत्ति को, स्थिर उच्च आवृत्ति को जनरेट करता है, ठीक है, स्टेबल हाई फ्रीक्वेंसी को क्या करता है, जनरेट करता है, ठीक है। तो सबसे पहले बात इसके वर्किंग के बेसिस पर ही कि हाई फ्रीक्वेंसी को जनरेट करता है और कैसे स्टेबल हाई फ्रीक्वेंसी को जनरेट करने का काम करता है। ठीक है, अगली बात निकल कर आती है आपकी इसके एप्लीकेशंस में ही अगर हम लोग देखें तो जो हमारे माइक्रो प्रोसेसर और कंट्रोलर होते हैं, ठीक है, माइक्रो प्रोसेसर व कंट्रोलर में, ठीक है, माइक्रो प्रोसेसर व माइक्रो कंट्रोलर में, ठीक है, तो माइक्रो प्रोसेसर व माइक्रो कंट्रोलर में, माइक्रो प्रोसेसर व माइक्रो कंट्रोलर में क्लॉक सिग्नल को जनरेट कराने के लिए, क्लॉक सिग्नल, ठीक है, जो आप लोग काउंटर और फ्लिप फ्लॉप में भी पढ़े होंगे, क्लॉक सिग्नल को जनरेट कराने में, ठीक है, क्लॉक सिग्नल को जनरेट कराने में, ठीक है, तो सेकंड यूज इसका कहाँ पर आया कि क्रिस्टल ऑसिलेटर को और हम कहाँ पर यूज करते हैं, किसी भी माइक्रो प्रोसेसर या माइक्रो कंट्रोलर के क्लॉक सिग्नल को जनरेट करवाने के लिए। क्लॉक सिग्नल कहने का मतलब क्या आपका कि ऐसा एक सिग्नल जो वहाँ पर ऑपरेशंस को चेंज करने का या ऑपरेशंस को एक्टिवेट करवाने का काम करता है। ठीक है, फिर बात आती है इसी तरह से तीसरे एप्लीकेशन की, तो यह आता आपका मिलिट्री व बातें नहीं है, मिलिट्री व एरो स्पेस, ठीक है, मिलिट्री व एरो स्पेस में कम्युनिकेशन कराने के लिए, एरो स्पेस व मिलिट्री में कम्युनिकेशन, और वो भी कैसा कम्युनिकेशन आपका, एक सिक्योर कम्युनिकेशन, ठीक है, कैसा कम्युनिकेशन होता है आपका, सिक्योर, या फिर आप कह सकते हैं कि सुरक्षित कम्युनिकेशन कराने के लिए, ठीक है, एरोस्पेस व मिलिट्री में एक सिक्योर या सुरक्षित कम्युनिकेशन कराने में भी हम इसका यूज़ करते हैं। ठीक है, कहाँ यूज़ होता है आपका, मिलिट्री, या फिर आप कह सकते हैं कि जो आपकी आर्मी या फिर एरोस्पेस होता है वहाँ पर इंफॉर्मेशंस को सिक्योरली ट्रांसफ़र करवाने के लिए भी इसका यूज़ होता है। ठीक है, अगली बात आती है आपके क्रिस्टल ऑसिलेटर की। अगर मैं नेक्स्ट एप्लीकेशन की बात करता हूँ तो ये निकल कर आता आपका रिसर्च और मेजरमेंट एप्लीकेशन में। ठीक है, रिसर्च व मेजरमेंट के लिए भी इसका यूज़ होता है, रिसर्च व मेजरमेंट एप्लीकेशंस। ठीक है, रिसर्च और मेजरमेंट में भी इसका हम लोग यूज़ करते हैं। ठीक है, तो ये बात निकल कर आ गई, रिसर्च और मेजरमेंट में भी हम क्या करते हैं, इसका यूज़ करते हैं। ठीक है, फिर इसी तरह से बात आती है आपकी कि टीवी और रेडियो ट्रांसमिशन में भी इसका यूज़ होता है। जितना भी आपका हाई फ्रिक्वेंसी पर ट्रांसमिशन है, ठीक है, वहाँ भी आपका इसका यूज़ होता है। ठीक है, तो टीवी, टेलीविज़न जो होता है, टीवी व रेडियो, टीवी व रेडियो ट्रांसमिशन, ठीक है, टीवी व रेडियो ट्रांसमिशन में भी इसका प्रयोग होता है, ठीक है, क्योंकि स्टेबल फ्रीक्वेंसी है, चेंज नहीं होगी, तो टीवी या फिर रेडियो में भी हम इसका यूज़ करते हैं, ठीक है। इसी तरह से अगली बात अगर मैं करता हूँ और कहाँ पर हम क्रिस्टल यूज, ऑसिलेटर को यूज़ करते हैं, तो ये आपका फ्रिक्वेंसी सिंथेसाइजर, अलग-अलग फ्रिक्वेंसी को बिना ओवरलैप किए हुए ट्रांसफ़र करवाना, फ्रिक्वेंसी सिंथेसाइजर में भी इसका प्रयोग होता है, ठीक है। और कहाँ यूज़ होता है आपका, फ्रिक्वेंसी सिंथेसाइजर में भी इसका यूज़ होता है, ठीक है, फ्रिक्वेंसी सिंथेसाइजर में, ठीक। नेक्स्ट बात अगर हम लोग इसी सीक्वेंस में अगर हम करते हैं क्रिस्टल ऑसिलेटर के एप्लीकेशन की, ठीक है, तो आपका ऑटोमोटिव, ठीक है, क्या कहा आपको, ऑटोमेटिव इंजन, ठीक है, क्या कहा यहाँ से, ऑटोमेटिव इंजन, ठीक है, अपने आप से चलने वाला जो इंजन है। और स्टीरियो कंट्रोल में भी इसका यूज होता है, वह स्टीरियो कंट्रोल, ऑटोमेटिव इंजन व स्टीरियो कंट्रोल में भी इसका यूज हम लोग करते हैं, स्टीरियो कंट्रोल में भी इसका यूज होता है, ठीक है। लास्ट एक और एप्लीकेशन को हम लोग देख लेते हैं, वो है आपका कि जितने भी आपके, ठीक है, मॉडर्न जितने भी कंप्यूटर हैं, तो यहाँ से आप कह सकते हैं कि मॉडर्न कंप्यूटर्स में, ठीक है, कि जितने भी आपके मॉडर्न कंप्यूटर, कहने का मतलब आप लोगों का आधुनिक संगणक या आधुनिक कंप्यूटर आपका, ठीक, इसमें या फिर कोई भी आपका जो भी हमारा क्या है डिजिटल सिस्टम है, प्रेजेंटली वर्क होने वाला कोई भी हमारा डिजिटल सिस्टम है, ठीक है, या फिर कोई भी हमारा सेंसर है, ठीक है, यहीं से अगर मैं लिखूं भी तो सेंसर, इन सब में भी इसका यूज़ होता है, ठीक है, क्रिस्टल ऑसिलेटर का यूज़ होता है, ठीक है। तो इस बात को ध्यान से देखें, इस बात को ध्यान से समझें कि हमारे क्रिस्टल ऑसिलेटर के हम लोग यूसेज की बात कर रहे थे कि कहाँ कहाँ पर हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक। चलिए तो अब इसे एक बार फटाफट से देख लेते हैं कि चीज़ें शुरुआत कहाँ से थी। चीज़ों के अगर हम शुरुआती देखते हैं तो सबसे पहले बात निकल कर आई कि सबसे पहले अगर मैं यहाँ से कहता हुए हूँ, ठीक है, फर्स्ट बात यहाँ से हमने क्या कहा कि सबसे पहले था हमारा वेन ब्रिज ऑसिलेटर, आप लोग भी देख लें, हाँ, ठीक है। वेन ब्रिज ऑसिलेटर को हम लोग जानते भी हैं कि कैसा ऑसिलेटर होता है, एक लो फ्रीक्वेंसी का या फिर एक ऑडियो फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर होता है, ठीक। चलिए अब ऑडियो फ्रीक्वेंसी कहने का मतलब था आपका कि निम्न आवृत्ति का ऑसिलेटर होता है, ठीक है। यहाँ इसका चाहे तो नाम भी लिख दीजिएगा कि ये जो सर्किट था आपका, ठीक है, this is Wien bridge oscillator, ठीक, ये था हमारा वेन ब्रिज ऑसिलेटर, ठीक है, वेन ब्रिज ऑसिलेटर। ठीक है, अब वेन ब्रिज ऑसिलेटर के लिए हमने क्या कहा था कि दो ट्रांजिस्टर सर्किट लगते हैं या दो एम्पलीफायर सर्किट लगते हैं। ठीक है, और फिर इसके साथ जो हम लोग मेजरमेंट में वेन ब्रिज पढ़ते हैं वही वेन ब्रिज आपका यूज होता है एज अ फीडबैक सर्किट। ठीक, क्या कहा था कि 180 डिग्री का फेज शिफ्ट पहले देता है, 180 का दूसरा भी देता है, तो दोनों का फेज शिफ्ट हो जाता है। बैलेंस आपका यहाँ बनाकर भी दिखाया था, बैलेंस हो गया, इसका मतलब फेज शिफ्ट हमारा जीरो निकल गया और वही हमारी डिजायर्ड कंडीशन भी थी कि जीरो डिग्री का फेज शिफ्ट। कितना कलांतर आ रहा है आपका, जीरो डिग्री का आ रहा है। ठीक है, फिर दूसरी बात जो और सबसे इंपॉर्टेंट बात इस फीडबैक के लिए कि ये एकमात्र ऐसा फीडबैक है जहां पर बाकी के, या ये एकमात्र ऐसा ऑसिलेटर है, बाकी के ऑसिलेटर्स को पॉजिटिव या नेगेटिव किसी भी तरह के फीडबैक वो को देकर लेकर या नहीं बनाया जा सकता है। बाकी के जितने भी ऑसिलेटर हैं सारे के सारे सिर्फ वेन ब्रिज को छोड़कर वहां पर सिर्फ पॉजिटिव फीडबैक देकर ही वो एक ऑसिलेटर की तरह वर्क करेगा। वेन ब्रिज एकमात्र ऐसा ऑसिलेटर है जहां पॉजिटिव और नेगेटिव किसी भी प्रकार का फीडबैक यूज हो सकता है। फिर बात आई थी फ्रीक्वेंसी की आपकी कि कितना होता है आपका 0.159 divide by R into C. R और सी आपके वो दो रजिस्टर, वो रजिस्टर और वो कैपेसिटर हैं, वो कंपोनेंट्स हैं दोनों जो आपके फीडबैक सर्किट में थे। फिर लगभग किस फ्रीक्वेंसी रेंज का या किस रेंज की फ्रीक्वेंसी जनरेट होती है, तो वन हर्ट्ज से वन मेगा हर्ट्ज। ठीक है, फिर बात आई इसके एप्लीकेशन की, तो लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल को जनरेट कराने में इसका यूज करते हैं हम लोग। ठीक है, लो फ्रीक्वेंसी को ही हम लोग ऑडियो फ्रीक्वेंसी भी कहते हैं। और इसी तरह से सबसे इंपॉर्टेंट बात आपकी कि लेबोरेटरीज में भी इसी ऑसिलेटर का यूज होता है। ये क्वेश्चन अक्सर एग्जामिनेशन में रहता है कि which oscillator is used in laboratories. ठीक है, तो कौन सा आपका वेन ब्रिज ऑसिलेटर है। गेन की बात करते हैं तो इस ऑसिलेटर के लिए गेन कितना आता है आपका, थ्री आता है। यही चीज अगर फेज शिफ्ट के लिए पूछता तो 29 हमारा गेन निकल कर आता है। ठीक है, अगली बात आई हमारी, अब ये तो थे हमारे ऑडियो और लो फ्रीक्वेंसी के ऑसिलेटर। नेक्स्ट बात करता हूं मैं हाई फ्रीक्वेंसी या फिर रेडियो फ्रीक्वेंसी के ऑसिलेटर या उच्च आवृत्ति ऑसिलेटर। ये आपके जनरली अगर मैं यहां से कहता भी हूं, ठीक है, कि हाई फ्रीक्वेंसी के ऑसिलेटर जो होते हैं, सबसे पहली बात कि ये किससे बने हुए होते हैं आपके इंडक्टर और कैपेसिटर से बनता है इनका फीडबैक सर्किट। एल और सी से इनका फीडबैक सर्किट बनता है। चार प्रकार के होते हैं, चारों आपके सामने पर हैं। फर्स्ट आपका हार्टले ऑसिलेटर, दूसरा होता है हमारा कॉलपिट्स ऑसिलेटर, तीसरा इसी में मॉडिफिकेशन क्लैप ऑसिलेटर, और चौथा आता है हमारा क्रिस्टल ऑसिलेटर, सबसे ज्यादा यूज होने वाला ऑसिलेटर। ठीक है, फिर इसी बात को आगे वन बाय वन हमने स्टार्ट किया। सबसे पहले हार्टले से।
हार्टले ऑसिलेटर के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि इसी को क्या कहते हैं, टैप्ड इंडक्टिव ऑसिलेटर। क्यों टैप्ड कहा था? क्योंकि या तो एक इंडक्टर या फिर दो इंडक्टर्स को लेकर एक कॉमन पॉइंट से क्या किया जाता है, टैप या ग्राउंड किया जाता है। तो वही बात लिखी हुई थी। ये इसका सर्किट था। फीडबैक आपको मेनली याद रखना है कि दो इंडक्टर सीरीज में बीच से ग्राउंड और एक कैपेसिटर उसके साथ पैरेलल में, समांतर क्रम में, ठीक है। फिर बात आई थी आपके ऑसिलेशंस के फ्रीक्वेंसी की, या कितना ऑसिलेशन आपका आएगा। तो F naught is equal to जो हमारा रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी होता है, सेम वही, बस दो इंडक्टर थे तो एल इक्विवेलेंट लिखा। इंडक्टर या इक्विवेलेंट इंडक्टर्स को अलग-अलग तरीके से कुछ ऐसे कैलकुलेट किया जा सकता है, ठीक है। इसे अगर हम लोग देखते भी हैं, ये आपका नॉर्मल केस है जब कोई म्यूचुअल इंडक्टेंस नहीं है। ये दोनों नीचे जो आपके हैं ये आपके म्यूचुअल इंडक्टेंस के केस हैं कि अगर आपका सपोर्टिव केस होगा तो प्लस टू एम आएगा, अगर आपका अपोजिशन का केस होगा तो फिर आपका माइनस टू एम आएगा, ठीक है। तो ये एल इक्विवेलेंट निकल जाएगा। फ्रीक्वेंसी रेंज कितनी होती है आपकी, 10 किलो हर्ट्ज से लेकर आपकी 100 मेगा हर्ट्ज तक होती है। फिर आगे बढ़े, यहीं से हमने क्या कहा, फिर गेन की बात आई इसके लिए आउटपुट अपॉन इनपुट, तो इसलिए हमने क्या लिया, second reactance divide by first reactance. Inductive था तो omega into L two, omega into L one, omega से ओमेगा कैंसिल तो L two upon L one बच गया। फिर इसका यूज आया तो यूज कहाँ पर करते हैं, यहाँ से अगर मैं देखता भी हूँ तो इसे यूज करते हैं हाई फ्रीक्वेंसी को जनरेट करवाने में और रेडियो रिसीवर्स में, ठीक है। जो हाई फ्रीक्वेंसी के रिसीवर होते हैं वहां पर इसका यूज होता है। नेक्स्ट बात निकल कर आती है कॉलपिट्स ऑसिलेटर की। कॉलपिट ऑसिलेटर और सॉरी हार्टले ऑसिलेटर में सिर्फ अंतर क्या था, वहां दो इंडक्टर थे फिर पैरेलल में कैपेसिटर था, यहाँ दो कैपेसिटर और यहाँ पैर, उसके साथ पैरेलल में इंडक्टर। तो हमने कहा भी कि दो सीरीज में कैपेसिटर लगते हैं और जिसको कॉमन पॉइंट से क्या कर लिया जाता है, ग्राउंड कर लिया जाता है। इसीलिए इस सर्किट को यहाँ कैपेसिटर ग्राउंड हो रहे हैं तो हमने क्या कहा, टैप्ड कैपेसिटिव सर्किट कहा। जब इंडक्टर ग्राउंड हो रहे थे तो टैप्ड इंडक्टिव था, अभी कैपेसिटर है तो टैप्ड कैपेसिटिव सर्किट कहते हैं। इस सर्किट को हार्टले ऑसिलेटर के फीडबैक सर्किट से कंपेयर करें तो यहाँ इंडक्टर यहाँ कैपेसिटर, इसका मतलब ये सर्किट उस सर्किट का कैसा नेटवर्क है, इलेक्ट्रिकल ड्यूअल नेटवर्क है, ठीक है। इंडक्टर की जगह कैपेसिटर और कैपेसिटर की जगह इंडक्टर है। फिर अगली बात आई यहाँ पर फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन की, कि कितना इसका फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन होता है, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं देखूं भी, ठीक है, इसके लिए अगर हम बात भी करते हैं फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन की तो ये फ्रीक्वेंसी आपका फॉर्मूला सामने है, ठीक। यहाँ क्या कहा आपका कि one upon two pi L into C equivalent, दो कैपेसिटर थे तो सी इक्विवेलेंट, सीरीज कॉम्बिनेशन तो C one into C two divide by C one plus C two. Frequency range में कोई चेंज नहीं आता है, सेम वही जो हार्टले ऑसिलेटर वाली थी, ठीक है। फिर अगली बात आई गेन की, तो second reactance divide by first. यहाँ पर C one upon C two आने का कारण भी आप लोगों को बताया था कि भाई जब इसे आप देखेंगे तो ये क्या होता आपका one upon omega into C two, ठीक है, ऐसे अगर मैं C1 को देखूँगा तो ये हमारा आता है क्या, one upon omega into C one. तो ओमेगा सी वन सबसे ऊपर जाएगा, ओमेगा सी टू नीचे आ जाएगा, ओमेगा से ओमेगा गया, C one upon C two बच गया। ठीक, यूज कहाँ कहाँ करते हैं अगर हम इस बात को देखते हैं कि किस किस जगह पर इसका यूज होता है, तो आपकी हाई फ्रीक्वेंसी को जनरेट करने के लिए और जितनी भी आपकी कम्युनिकेटिंग डिवाइसेस होती हैं वहां पर इसका यूज होता है। अगली बात क्लैप ऑसिलेटर की, तो क्लैप ऑसिलेटर आपका इम्प्रूव्ड वर्जन है किसका, कॉलपिट्स ऑसिलेटर का। और इम्प्रूवमेंट क्या था कि यहाँ एक वेरिएबल कैपेसिटर C3 लगा दिया गया, जिसकी वैल्यू भी अगर हम लोग देखते हैं तो ये लेस होती है एज कंपेयर टू C1 और C2 से। इन दोनों की अपेक्षा ये वैल्यू कैसे होती है आपकी, कम होती है। ठीक है, कॉम्बिनेशन कैसे बना, दो कैपेसिटर सीरीज में, उसके साथ पैरेलल में एक कैपेसिटर और इंडक्टर का सीरीज कॉम्बिनेशन। ठीक है, फिर अगली बात आई फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन की, तो C3 हमने वही फ्रीक्वेंसी ली जो सबसे कम और वेरिएबल थी। आती कितनी है लगभग स्टैंडर्ड 10 किलो हर्ट्ज से 100 मेगा हर्ट्ज तक। इसके यूसेज की अगर मैं बात करता हूं कि कहां कहां हम इसे यूज करते हैं, हाई फ्रीक्वेंसी को जनरेट करने के लिए और किसी भी वांछित या डिजायर्ड फ्रीक्वेंसी को जनरेट करने के लिए। अगली बात आपकी संचार प्रणाली में, कम्युनिकेशन सिस्टम में। ठीक है, नेक्स्ट आता आपका क्रिस्टल ऑसिलेटर, सबसे ज्यादा प्रयोग किया जाने वाला ऑसिलेटर है। ठीक है, प्रैक्टिकली भी और एग्जामिनेशन पॉइंट से भी सबसे ज्यादा क्वेश्चंस रहता है। ठीक, बाकी के ऑसिलेटर्स की तुलना में अगर हम यहाँ बात करते हैं तो सबसे ज्यादा स्टेबल या स्थिर क्या होता है, इसका आउटपुट होता है। ठीक है, सबसे ज्यादा आउटपुट जो, हाँ, स्टेबल जो मिलता है वो आपका इसी ऑसिलेटर में मिलता है। ऐसा मिलने का कारण क्या होता है कि क्वालिटी फैक्टर ज्यादा होता है, या आप कह सकते हैं कि हाई क्वालिटी फैक्टर होता है। ठीक है, फिर अगली बात आई यहीं से अगर हम आगे बढ़ते हैं कि इसका जो कार्य सिद्धांत होता है, वर्किंग प्रिंसिपल होता है, वो होता है आपका पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। इसका मतलब क्या होता है कि किसी भी मटेरियल पर आप मैकेनिकल फोर्स दें, ठीक है, या फिर मैकेनिकल स्ट्रेस दें, ऐसा करने पर अगर वहां पर पोटेंशियल डेवलप हो रहा है तो इसी इफेक्ट को हम लोग क्या कहते हैं, पीजो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कहते हैं। ठीक है, इसका मतलब ओवरऑल अगर हम कहें तो ये क्या आपका मैकेनिकल एनर्जी का इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज है, यांत्रिक ऊर्जा का वैद्युत ऊर्जा में रूपांतरण है। ठीक है, पीजो इलेक्ट्रिक मटेरियल का जो सबसे बेस्ट एग्जांपल होता है वो हमारा कौन सा मटेरियल होता है, क्वार्ट्ज मटेरियल होता है। ठीक है, कहा भी था जो हमारी वॉचेस में, जो हमारी घड़ियों में यूज होता है। फिर बात आई क्रिस्टल ऑसिलेटर के फीडबैक की, तो हम इस बात को कह सकते हैं कि वो किससे बना होता है, आपका क्वार्ट्ज मटेरियल से बना होता है। इसके क्वार्ट्ज के अगर या क्रिस्टल की अगर हम लोग सिंबल की बात करें तो कुछ ऐसा होता है जिसमें ऊपर और नीचे दो आपकी मेटेलिक इलेक्ट्रोड होते हैं। ये इसका इंटरनल स्ट्रक्चर है कि ये इंटरनली कैसे दिखता है। तो एक रेजिस्टर, कैपेसिटर और एक इंडक्टर सीरीज में और पैरेलल में एक कैपेसिटर होता है। तो ये ओवरऑल बन गया हमारा क्रिस्टल ऑसिलेटर का सर्किट।
फिर बात आई हमारे सीरीज, यहाँ पर दो कैपेसिटर थे तो दोनों के हिसाब से एक बार सीरीज रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी, एक बार पैरेलल रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी। सीरीज के केस में कैपेसिटर सीरीज वाला आता है, पर पैरेलल के केस में इक्विवेलेंट वाला आता है। ये बात जरूर ध्यान रखें, यहाँ सिर्फ पैरेलल वाला ना लें, ठीक है। अगर वो पूछता आपसे पैरेलल रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी तो आपको इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस लेना है, ठीक। फिर इसी बात में हम लोग आगे बढ़े, आगे अगर हम देखते हैं, ठीक है, तो फिर कैसे हो रहा आपका, फिर थी आपकी फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशंस, ठीक है। तो हमें पता है कि जो सीरीज में कैपेसिटर लगा होता है वो पैरेलल से कम होता है, तो हम लोग ये कम होगा तो ये ऑटोमेटिक ज़्यादा आएगा। तो ये इस तरह से हमने L into C resonance frequency में सी एस लिया। फ्रीक्वेंसी रेंज जो होती है आपकी वो सेम वही होती है जो अभी तक के ऑसिलेटर्स की थी, बस अंतर सिर्फ फिक्स का आता है कि यहाँ स्टेबल या फिर फिक्स फ्रीक्वेंसी जनरेट होती है। रेंज अभी भी वही है 10 किलो हर्ट्ज से लेकर आपके 10 मेगा हर्ट्ज तक, ठीक है। और लास्ट और फाइनल हमने देखे इसके डिफरेंट एप्लीकेशंस के कहाँ कहाँ पर हम इसे यूज करते हैं। सबसे पहले बात आई आपकी कि स्टेबल हाई फ्रीक्वेंसी को जनरेट करने के लिए, ठीक है। दूसरी बात आई आपकी कि माइक्रो प्रोसेसर और माइक्रो कंट्रोलर में भी क्लॉक सिग्नल को जनरेट करने के लिए। फिर अगली बात आई हमारी कि मिलिट्री और एरो स्पेस में सिक्योर कम्युनिकेशन के लिए, ठीक है। रिसर्च और मेजरमेंट के लिए भी इसका यूज होता है, ठीक है। टीवी और रेडियो ट्रांसमीटर में भी हम इसका यूज करते हैं, ठीक है। क्या कहा, टीवी और रेडियो ट्रांसमीटर में, ठीक। फिर बात आई आपकी कि सिंथेसाइजर में भी इसका यूज होता है, ऑटोमोटिव ऑटोमेटिव इंजन या फिर स्टीरियो कंट्रोल में भी इसका यूज होता है। जितने भी हमारे मॉडर्न कंप्यूटर या फिर डिजिटल सिस्टम्स हैं या फिर सेंसर्स हैं, इन सब में भी हमारे किसका यूज होता है, क्रिस्टल ऑसिलेटर का ही यूज होता है, ठीक है। तो इन बातों को अच्छे से पढ़ लें, इन बातों को अच्छे से रिवाइज कर लें, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर ज़रूर करें। बाकी जो भी डाउट होगा वो लोग आप लोग कमेंट में लिख लें, ठीक है। चलिए, तो आज के इस सेशन को यहीं तक रखते हैं। आज के लिए thank you.